हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम नेक्स्ट पेपर देखेंगे, यानी कि CTET का नेक्स्ट पेपर देखेंगे और वो है फरवरी 2014 का। ठीक है बच्चों, तो CTET के हमने सारे उल्टे, यानी कि एक तरह से उल्टी तरफ से पेपर देख रहे हैं। 2020 सबसे पहले हमने देखा 2022 का पेपर और उसके बाद देखिए 2022 से हम पेपर देखते हैं। तो चलिए समय व्यर्थ न करते हुए आज का पेपर देखते हैं, यानी कि आज है cdp का वो 2014 का फरवरी का पेपर cdp का। चलिए तो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर पहला, क्या कह रहा है, सीबीएसई द्वारा अपनाए गए प्रगतिशील शिक्षा प्रतिमान में बच्चों को सामाजिकरण की किस प्रक्रिया से किया जाता है, उसकी अपेक्षा की जा सकती है। तो इसका आंसर है वह सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारी। और आपको पता ही है, मैंने कहा था टैग वर्ड जब लिखो तो सक्रिय भागीदारी और सक्रियता जो होते हैं वो टैग वर्ड होते हैं। सक्रिय भागीदारी का निर्वाह करें तथा सामाजिक कौशल का विकास करें, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो का कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत पर आधारित है, तो वो हो जाएगा पारस्परिक शिक्षण, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, एक शिक्षक अपनी कक्षा से कहता है, यानी अपनी कक्षा से कहता है कि सभी प्रकार के प्रत्यय क्या है कार्य यानी असेसमेंट का निर्माण इस प्रकार किया जा, जा गया है कि प्रत्येक विद्यार्थी को अधिक प्रभावशील ढंग से सीखा जा सके। अतः सभी विद्यार्थियों को बिना किसी अन्य सहायता से, यानी कि वो कहना चाह रहा है कोहलर का जो सिद्धांत है ना कि सभी को एक तरह से बिल्कुल अलग अलग तरीके से सिखाया जाए, तो वो कौन से तरीके का कहता है, तो इसमें कोहलर का आपको पता ही है औपचारिक चरण के चार कानून की व्यवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर वन कह रहा है। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है, चौदह वर्ष की देविका अपने आप से पृथक स्वतंत्रता यानी कि स्वयं नियंत्रणता व्यक्ति की भावना को विकसित करना चाहती ने प्रयास कर रही है। भाई जब इस तरह की भावना आए थे तो स्वयं की बात है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगी, यानी कि अपने आप से सेल्फ, एक तरह से सेल्फ में जितनी भी चीज़ें आ जाएंगी तो यानी कि स्वतंत्र, यानी कि अपने आप से जब चीज़ आ जाएंगी तो उसका आंसर भी अपने आप से ही होगा। जैसे कि सेल्फ एवोल्यूशन हो गया, सेल्फ मोटिवेशन हो गया, सेल्फ एक तरह से डायरेक्शन हो गया, ये सारे चीज़ें आ जाएंगी सेल्फ में, यानी कि सेल्फ का अगर क्वेश्चन है तो सेल्फ में आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं, प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन जॉन डीवी के अनुसार समुचित है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, विद्यार्थियों के स्वयं ही सामाजिक समस्याओं को सुलझाने के में सक्षम होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर छः के कह रहा भाषा अवलो अवबोधन के संबंध में कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा भाष्यघात, यानी कि भाष्यघात पैक्सिया।
क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा आलोचनात्मक दृष्टिकोण बहुबुद्धि सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ मल्टी इंटेलिजेंस से संबंधित नहीं है? तो नहीं है तो आपसे नहीं पूछ, तो इसमें नहीं है में तो आपका हो जाएगा प्रगतिशील विद्यार्थी के प्राय एक क्षेत्र में रहते हैं, यानी कि एक क्षेत्र की जहाँ पर बात आ जाए, और ये क्या कह रहा है मल्टी, तो यहाँ पर ये हो जाएगा एक क्षेत्र में नहीं रहते वो सब मल्टी उस क्षेत्र में रहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिर वही कह रहा है बुद्धि मल्टी यानी कि एक तरह से बहुबुद्धि के सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है बहुबुद्धि के सिद्धांत को वैध नहीं माना जा सकता क्योंकि क्योंकि विशिष्ट शिक्षा यानी कि परीक्षणों के अभाव में भिन्न बुद्धियों का यानी कि डिफरेंट इंटेलिजेंस का मापन संभव नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, कक्षा में विद्यार्थियों के व्यक्तिगत विभेदता, व्यक्तिगत विभेदता कहाँ आ जाएगी? देखो व्यक्तिगत विभेदता का आंसर हो जाएगा लगभग सभी नहीं होगा, ये हो जाएगा, ये कह रहा है लगभग ये इस लाभकारी हो हैं क्योंकि विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक रचना संरचना को खोजने में अपना पृथक, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका आंसर। और नहीं है तो सॉरी जो ये वाला था क्या व्यक्तिगत विविधता वाला जो आंसर था इसमें ये आंसर बिल्कुल एक्यूरेट बैठेगा। क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं, विद्यालय आधारित आकलन प्रारंभिक किया गया था ताकि सभी विद्यार्थियों का संपूर्ण विकास निश्चित किया जा सके, यानी कि एक तरह से सभी को एक साथ लेके चला जा सकते। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है, निम्नलिखित में कौन सा एक अन्य विकल्पों से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर है स्वयं आकलन के कौशल को प्रतिमानित करना, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन सा प्रश्न अपने विशेष क्षेत्र से ठीक तरह से मिला हुआ है? तो वो क्या है? तो इसका आंसर देखते हैं, आगे चलते हैं। इसका आंसर जुड़े हुए नहीं हो जाएगा, ये आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार सही कह रहा है। निर्धारित कीजिए कि कीजिए कि दिए गए मापन को विशेष के कौन से मापन के उत्तर मान परिमाण को, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी सर्वाधिक प्रभावकारी विधि हो सकती है जो आपकी इस अपेक्षा को पूरा कर सके कि वंचित विद्यार्थी अपनी भागीदारी द्वारा सफल हो सकते हैं? तो उसका आंसर क्या होगा? आप उनकी सफलता हेतु उनकी क्षमताओं में विश्वास के व्यक्त करें, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला आंसर हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा पर अभिघातक पर अभिघातज तत्व, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। बहुशिक्षण शास्त्रीय तकनीक वर्गीकृत अधिगम सामग्री, बहु आकलन तकनीक तथा परिवर्तनशील जटिलता एवं सामग्री का स्वरूपण निम्नलिखित में किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा विभेदित अनुदेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं, निम्नलिखित में से प्रतिभाशाली अधिगमकर्ता के लिए क्या सुनिश्चित है? तो क्या सुनिश्चित होना चाहिए? सदैव अपने अन्य, तो इसका आंसर हो जाएगा अपनी उच्च स्तरीय संवेदनशीलता को के कारण वह विभिन्न श्रेणी पा सकता है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं, विद्यार्थियों के समायोजन मुख्यतः केंद्रित होती है, तो ये उसका आंसर हो जाएगा विशेष श्रेणी वाले बच्चों के लिए सूक्ष्मता सूक्ष्म प्रभावी होता है, यानी कि प्रावधानी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा कि ये। हाँ चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं, बच्चों के सीखने सिखाई गई निस्त्र सहायता का कारण क्या है? निस्सहायता सहायता का कारण यानी कि कारण क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा इस व्यवहार को अर्जित कर लेने के लिए सफलता नहीं हो सकती, यानी सफल नहीं हो सकता, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं, यदि एक विद्यार्थी विद्यालय में लगातार निम्न श्रेणी प्राप्त करता है तो उसे अभिभावक को उसकी सहायता हेतु परामर्श दिया जा सकता है। तो क्या दिया जा सकता है? वह अध्यापक को घनिष्ठ संगति के कार्य कराए, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा समस्या समाधान का लिए बाधक नहीं है? तो हो जाएगा अंतर्दृष्टि, यानी इनसाइट थ्योरी। और इनसाइट थ्योरी है किसकी? कमेंट सेक्शन में बताएं इनसाइट थ्योरी है किसकी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं, एक शिक्षक का पाठ को पूर्ण पठित पाठ से जोड़ते हुए बच्चों को सन, एक तरह से उसकी समरी बताती है, सारांश लिखवाना सिखा रही है, वह क्या कर रही है? तो वो करा रही है बच्चों को पाठ समझाने की स्वशैली विकसित करने के लिए सहायता कर रही है, यानी ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं, एक बच्चा अपनी मातृभाषा सीख रहा है, वह अब दूसरे बच्चों को वही भाषा द्वितीय भाषा के रूप में सिखा रहा है। दोनों निम्नलिखित में कौन सा समान प्रकार की त्रुटि कर रहे हैं? तो वह विकासात्मक त्रुटि कर रहे हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, क्योंकि इस त्रुटि में क्या कर रहे हो भाई, त्रुटि करते करते ज्ञान को प्राप्त कर रहे हैं, यानी कि एक तरह से चीज़ों को सीख रहे हैं। तो इसका आंसर ये हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, परीक्षा के तनाव निष्पादित को प्रभावित कर रहा है तथा यह तथ्य निम्नलिखित में से किस पर प्रकार के संबंध को स्पष्ट करता है? तो वो हो जाएगा संज्ञान भावना, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, आगे क्या कह रहा है चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन, एक अध्यापक उस बच्चे के साथ परामर्श करता है जिसमें निष्पादन निष निष्पात्यात्मक प्रगति का एक दुर्घटना के पश्चात अनुकूल नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया विद्यालय में परामर्श के लिए सबसे बेहतर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, अगर हम लेके चलें तो वह अपने यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, वह अपने बच्चों के द्वारा खोजे गए लोगों के आत्मविश्वास को निर्माण करता है, यानी ऑप्शन नंबर दो। एक यानी एक विद्यार्थी उच्चतर सृजनशीलता रचना रंगमंचीय कलाकार बनना चाहता है तो उसके लिए निम्नलिखित में कौन सा कौशल सबसे कम प्रभावी होगा? तो इसका देखते हैं, यही राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं को जीतने के प्रयास करें ताकि छात्रवृत्ति पा सके, क्योंकि छात्रवृत्ति भाई इसको छात्रवृत्ति से क्या करना है, जब उसे उच्च स्तरीय क्रिएटिव कलाकार बनना है तो ये उसके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए आगे चलते हैं छब्बीस, इनमें से कौन सा सिद्धांत करता यानी सिद्धांतकार यह मत स्पष्ट करता है कि बच्चे वृद्ध व विकास वृद्धि व विकास हेतु कठोर अध्ययन करते हैं? तो वो है मैस्लो, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं, सत्ताईस क्या निम्नलिखित में कौन से तत्व कक्षा के अधिगम हेतु सहायक हो सकते हैं? तो हो जाएगा अध्यापक द्वारा बच्चों को स्वतंत्रता, एक तरह से स्वायत्तता को बढ़ावा देना, यानी कि स्वायत्तता को एक तरह से यानी कि एक बिल्कुल उन्हें फ्रीली छोड़ने वाली बात कर रहा है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं, परिपक्व विद्यार्थी। परिपक्व विद्यार्थी कौन होता है? जो इसमें सारी चीज़ें होती हैं, यानी कि अपने अध्यापन में कभी कभी भावनाओं को सहायता चाहता है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं, पूर्व विद्यालय में पहली बार आया, आया बच्चा मुक्त रूप से चिल्लाता है और दूसरे वर्ष पश्चात वह बच्चा प्रारंभिक विद्यालय में यानी कि में पहली बार आता है तो वह अपने तनाव चिल्लाकर व्यक्त नहीं करता, अपितु वह कंधे व गर्दन की पेशियों तन जाती है और उसके व्यवहार में परिवर्तन आ जाता है। तो ये आ जाता है विभेदीकरण या एकीकरण का विकास, यानी कि भाई आपने देखा होगा जब छोटा बच्चा एल के जी यू के जी में जाता है तो रोता है, वो इस तरह करता है, इस तरह की बात आती है। पर वही फर्स्ट में जब जाता है तो वो इस तरह के भाव को नहीं, उसे तनाव सा महसूस होता है, एक तरह से वो कर रहा है बच्चा। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका कथन हो जाएगा अनुवांशिक बनावट व्यक्ति के परिवेश के गुणवत्ता के प्रति यानी कि एक तरह से प्रभावित करती है। ये जब आपको अनुवांशिकता की बात मिल जाए, इस तरह की जब बात मिल जाए तो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन और उसका आंसर मिलेगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ तक यानी कि cdp का सेक्शन मैंने कराया, अब आगे का रितु मैडम कराएगी, इसके बाद ईवीएस के सेक्शन में मिलते हैं। चलिए तो और आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, चलिए अब इसके बाद रितु मैडम बनाएगी मैथ्स का सेक्शन। चलिए thank you.
चलिए आपने cdp का पार्ट कर लिया, cdp जो कि आपको एक सर ने करवाई है। अब आपका जो नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट हो रहा है ये आपका मैथ का पार्ट है। गणित के क्वेश्चन अब हम करेंगे। तो गणित आपका स्टार्ट हो रहा है, मैथ के क्वेश्चन अब हम करने जा रहे हैं। तो आपको पता ही है हर पार्ट से आपके थर्टी थर्टी क्वेश्चन आपके होते हैं, थर्टी क्वेश्चन आपके होते हैं, तीस तीस क्वेश्चन आपके किए जाते हैं, तीस तीस क्वेश्चन आपके आते हैं। तो एक ही पार्ट से आपके थर्टी क्वेश्चन रहते हैं। जैसे आपके cdp में आपने थर्टी क्वेश्चन किए, अब हम मैथ के थर्टी क्वेश्चन करने जा रहे हैं। आज आप पेपर कर रहे हो अपना जो आपका फरवरी 2014 में आपका पेपर हुआ है। तो फरवरी 2014 का हम पेपर कर रहे हैं। ओल्ड पेपर आपको पता ही है, ओल्ड पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं, ओल्ड पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं। ओल्ड पेपर के आप निकाल लोगे तो आपको बेनिफिट आपको एग्जाम में मिलेगा, क्योंकि क्वेश्चन क्या होता है आपके रिपीट क्वेश्चन होते हैं। तो क्वेश्चन रिपीट आपके होते हैं। अगर आपने ओल्ड पेपर आपने निकाल लिए, ओल्ड जो आपके पेपर है अगर आपने वे अच्छे से आपने निकाले, यानी सभी एक एक क्वेश्चन आपने अच्छे से अपना तैयार कर लिया, तो आपको बहुत सारे जो क्वेश्चन होते हैं आपको रिपीटेड होते हैं, तो उनका बेनिफिट आपको एग्जाम में मिलेगा। ओल्ड पेपर से ही वे क्वेश्चन आपके होते हैं। ओल्ड पेपर की अगर आपको बुक परचेज करनी हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सीटेट पेपर फर्स्ट की जो सीटेट आपका है, पेपर फर्स्ट हो गया, पेपर सेकंड आपका है, और ईवीएस के नोट्स सभी आपको साइट पर मिल जाएंगे। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जो कि लिए आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो, परचेस आप करना चाहते हो तो परचेस आप कर लीजिए। चलिए अब अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आपका दिया गया निर्देश है आपका प्रश्न संख्या इकतीस से लेकर साठ तक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे उचित विकल्प चुनिए। तो तीस से साठ यानी इकतीस से लेकर साठ तक जो क्वेश्चन आपके हैं उनका आपको सबसे उचित विकल्प आपको चुनना है। ऑप्शन आपको यानी जो उसका अच्छा पर्सन के लिए जो सुटेबल आपका आंसर है वही आपको चुनना है। चलिए अब आपका क्वेश्चन स्टार्ट होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट आपका दिया गया है, किसी वर्ग का परिमाप बीस सेंटीमीटर है, एक आयत की चौड़ाई इस वर्ग की चौड़ाई के बराबर है और लंबाई इसकी चौड़ाई की दोगुनी है। आयत का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में है। तो आयत का जो क्षेत्रफल दिया गया वो किसमें दिया गया, वर्ग सेंटीमीटर में आपका दिया गया। तो इसको आपको निकालना है। निकालने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपका जो वर्ग का परिमाप है, तो वर्ग का परिमाप देखिए आपको बीस सेंटीमीटर दिया गया है। वर्ग का देखिए यहाँ पर आपका यानी सॉल्यूशन के साथ आपको मैथ के क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। वर्ग का परिमाप कितना दिया गया है, बीस सेंटीमीटर आपको दिया गया। कितने सेंटीमीटर है, बीस सेंटीमीटर आपका है। इसके बाद वर्ग की भुजा, तो वर्ग की जो भुजा है वो आपको चलिए ये आपका है वर्ग, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा, तो वर्ग की भुजा यानी ए, ए हो गया, ये आपका क्या हो गया बीस बटे चार, बीस बटे चार, तो बीस बटे चार आपका आ गया।
तो जैसे आप इसे सोल्व करोगे तो ए इक्वल कितना आएगा, चार पंजे बीस आपका होता है तो पाँच आपका आ जाएगा। तो आयत की अब आपको क्या निकालना है, आयत की चौड़ाई, आयत ये आपको दिया गया आयत की चौड़ाई, तो आयत जो आपका है आयत की चौड़ाई, तो आयत की चौड़ाई क्या होगी, चलिए ये देखते हैं हम। पाँच सेंटीमीटर, आयत की चौड़ाई कितनी आई, पाँच सेंटीमीटर आपकी है। तो आयत की लंबाई, आयत की लंबाई क्या दी गई है आपको, ये आपका है आयत की लंबाई, आयत की जो लेंथ है लंबाई आपकी है, देखिए यहाँ पर लंबाई इसकी चौड़ाई की दोगुनी है। तो लंबाई क्या है, यानी इसमें आपका देखिए क्वेश्चन में आपको वर्ग का परिमाप आपको दिया गया बीस सेंटीमीटर आपका है। इसके बाद एक आयत की जो चौड़ाई है वो इस वर्ग की चौड़ाई के बराबर होगी, तो वर्ग की चौड़ाई के क्या है, बराबर आपकी है। तो वर्ग की भुजा आपने सोल्व कर लिया यानी पाँच आपकी आई, तो आयत की चौड़ाई कितनी होगी आपकी, पाँच सेंटीमीटर ही आपकी होगी। तो अब जो आयत आपका है, आयत की जो लंबाई है वो क्या है, चौड़ाई की दोगुनी है। तो चौड़ाई की दोगुनी यानी आयत की चौड़ाई आपकी पाँच सेंटीमीटर आई, तो लंबाई कितनी होगी, लंबाई दो गुनी होगी, यानी पाँच की मल्टीप्लाई अगर हम दो में कर देंगे तो कितना आ जाएगा, चौड़ाई अगर आपको लंबाई निकालनी है तो दस सेंटीमीटर आपका आ गया, तो दो से मल्टीप्लाई करते दो गुनी आपकी हो गई। इसके बाद आयत का क्षेत्रफल आपको निकालना है, तो आयत का क्षेत्रफल जो कि वर्ग सेंटीमीटर में है, किसमें, वर्ग सेंटीमीटर में, तो आयत का क्षेत्रफल अब हम निकालेंगे, किसका क्षेत्रफल निकालना है, आयत का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है। तो आयत का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, वो होता है आपका लंबाई गुना चौड़ाई। क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई। तो लंबाई कितनी है आपकी, दस सेंटीमीटर आपकी आई, लंबाई आपकी दस सेंटीमीटर है और चौड़ाई कितनी है, पाँच सेंटीमीटर। तो दस की मल्टीप्लाई पाँच में करेंगे तो कितना आएगा, पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आ जाएगा। तो क्या है आपका जो राइट आंसर आपका आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट का पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आपका है। चलिए अब ऑप्शन चेक करते हैं इसके एक एक करके। Option A thirty, option B, option A क्या दिया गया आपको thirty, option second fifty, option third hundred, option fourth twenty five. तो राइट आंसर क्या होगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट का राइट आंसर आपका ऑप्शन सेकंड है पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन सेकंड में आपको मिला, ऑप्शन सेकंड ही आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। क्वेश्चन क्या आपका थर्टी टू आपका दिया गया है, किसी आयताकार बक्से ए की आंतरिक लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः बीस सेंटीमीटर, अट्ठारह सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर है तथा बक्से बी की अट्ठारह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है। बक्सा ए का आयतन बक्सा बी के आयतन का कितना गुना है, तो कितना गुना होगा क्वेश्चन जो आपका दिया गया है। तो किसी आयताकार, बक्सा ए का आयतन किसका, जो बक्सा आपको दिया गया बक्सा जो आपका है बॉक्स आपका है, तो बक्सा ए का आयतन कितना आपका है, ये आपको बक्सा। चलिए क्वेश्चन अब आपका दिया गया, सोल्व इसको करते हैं। बक्सा ए का आयतन, किसका आयतन है, बक्सा ए का आयतन। तो बक्सा ए का जो आयतन होगा वो कितना है आपका, बीस गुना अट्ठारह गुना पंद्रह, ये आपका है। क्या है बच्चों, ये आपका था बक्सा, किसका, बक्सा ए का आयतन, किसका आयतन, ए का आयतन, बक्सा ए का आयतन कितना दिया गया आपको, बीस गुना अट्ठारह गुना पंद्रह। तो इसे सोल्व करने के बाद कितना आपका आता है, यह आपका आएगा, यानी तीनों की मल्टीप्लाई करने के बाद आपका कितना है, चौवन सौ सेंटीमीटर क्यूब आपका आएगा, चौवन सौ सेंटीमीटर क्यूब आपका हो गया। फिर इसके बाद बक्सा बी का जो बक्सा आपका है, जो बॉक्स आपका है, क्या है, बॉक्स आपका है, तो बॉक्स बी का आयतन, किसका आयतन, बॉक्स जो बी है उसका आयतन अब हम देखते हैं। तो बॉक्सा जो आपका है बी का आयतन, तो बी का आयतन क्या होगा, बी का जो आयतन है, बी का आयतन आपका है अट्ठारह गुना बारह गुना पाँच, तो ये क्या आया आपका, इसका आया आपका एक हज़ार अस्सी सेंटीमीटर क्यूब, एक हज़ार अस्सी सेंटीमीटर क्यूब आपका हो गया। तो ए का आयतन ये आपका हो गया, ए का आयतन, किसका आयतन, ए का आयतन रेशो या फिर आप अनुपात आप बोल लीजिए, आयतन हो गया आपका बी का आयतन, किसका आयतन, बी का आयतन। तो ए का आयतन अनुपात बी का आयतन, ए का आयतन क्या है आपका, चौवन सौ आपका था, चौवन सौ सेंटीमीटर क्यूब, और बी का आयतन आपका एक हज़ार अस्सी, क्या है, एक हज़ार अस्सी आपका है। तो देखिए इसे जो आपका इसके बाद क्या आएगा, ये आपका आएगा पाँच रेशो एक आपका है, क्या आया, पाँच रेशो एक आपका आएगा। चलिए इसे सोल्व करने के बाद यानी देखिए आप जीरो से जीरो आपका कट गया, एक सौ आठ पंजे क्या होता है आपका पाँच सौ चालीस आपका होता है। तो रेशो क्या आपका पाँच रेशो एक आपका है, पाँच अनुपात एक आपका आता है। फिर इसके बाद आपका देखिए बक्सा ए का आयतन बक्सा बी के आयतन का कितना गुना है, तो कितना गुना होगा पाँच, यानी जो ए आपका है, ए का जो आयतन आपका है, कौन सा जो ए का आयतन है वो बी के आयतन से, बी के आयतन से पाँच गुना है। कितने गुना आपको दिख रहा है, पाँच गुना आपको दिखा, तो पाँच गुना ज़्यादा है, पाँच गुना है। ऑप्शन ए अब हम देखते हैं, ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन फोर्थ आपका है तीन। तो राइट आंसर क्या होगा आपका पाँच। तो पाँच गुना ज़्यादा आपने देखा, तो क्वेश्चन थर्टी टू का ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, पाँच जो आपका राइट आंसर है, यानी ए का जो आयतन था वो बी के आयतन से पाँच गुना ज़्यादा है।
चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। क्वेश्चन दिया गया आपका थर्टी थ्री है, निम्न में से कौन सा सही नहीं है? तो जो इसमें से सही नहीं है वो आपको चुनना है। ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया दस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल कितना है आपका, बराबर है दस सेंटीमीटर लंबाई और जीरो पॉइंट वन मीटर चौड़ाई वाले आयत का क्षेत्रफल। ऑप्शन सेकंड एक मीटर पाँच सेंटीमीटर इक्वल वे वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आपका दिया गया है, one point five metre. Option C zero point four zero और जीरो पॉइंट फोर समान है। ऑप्शन फोर्थ रुपये तीन बटे चार इक्वल रुपये जीरो पॉइंट सेवन फाइव ये आपको दिया गया है। तो जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री आपका दिया गया है। क्वेश्चन क्या आपका तैंतीसवां क्वेश्चन आपका <coughs> दिया गया है थर्टी थ्री। तो इसमें से कौन सा सही नहीं है वो आपको चुनना था। तो सही कौन सा नहीं है इसमें से आपका जो ऑप्शन सेकंड आपको दिया गया ये आपका सही नहीं है, यानी एक मीटर पाँच सेंटीमीटर इक्वल क्या एक पॉइंट फाइव मीटर आपका इक्वल नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो आपका एक मीटर आपको दिया गया एक, ये आपका है एक मीटर, एक मीटर पाँच सेंटीमीटर इक्वल टू क्या होता है वन पॉइंट जीरो फाइव मीटर आपका होगा। क्यों होगा वन पॉइंट जीरो फाइव होता है? क्योंकि एक मीटर के बराबर आपका सौ सेंटीमीटर होता है। कितना? एक मीटर के बराबर कितने सेंटीमीटर होगा? तो सौ सेंटीमीटर होगा। तो ये आपका राइट आंसर नहीं है, ये आपका राइट आंसर है तो सही नहीं है पूछा गया था इसमें, तो यही आपका सही नहीं है। तो क्वेश्चन थर्टी थ्री का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, एक संतरे का मूल्य रुपये पाँच रुपये पचास पैसे तथा एक किलोग्राम सेब का मूल्य रुपये अस्सी है, तो डेढ़ दर्जन संतरे तथा एक और तीन चौथाई किलोग्राम सेब का कुल मूल्य होगा। तो कुल मूल्य आपसे पूछा गया कि कितना मूल्य होगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे, यानी एक संतरे का मूल्य कितना दिया गया आपका, एक जो संतरा है, कौन सा एक संतरा, एक संतरे का मूल्य, तो जो एक संतरा है उसका मूल्य कितने है रुपये है आपका पाँच रुपये पचास पैसे, ठीक है। और डेढ़ जो आपका क्वेश्चन है एक डेढ़ दर्जन संतरे का आपसे पूछा गया है, तो डेढ़ दर्जन जो संतरे हैं उनका मूल्य कितना होगा, कितने दर्जन, डेढ़ दर्जन, डेढ़ दर्जन संतरे का मूल्य तो कितना होगा, ये आपका होगा पाँच पॉइंट पचास इंटू डेढ़ दर्जन, यानी एक दर्जन में आपके बारह होते हैं, एक दर्जन में कितने होते हैं आपके बारह होते हैं, और आधा दर्जन के कितने हो गए आपके छः हो गए। तो बारह और छः अगर आप प्लस करोगे, बारह और छः कितना अट्ठारह आपका हो जाएगा, तो ये आपका छः यानी अट्ठारह आपका हो गया। तो अट्ठारह की इसमें मल्टीप्लाई अगर हम कर देंगे तो ये आपका कितने रुपये आपका आता है, रुपये आपका आया निन्यानवे रुपये, निन्यानवे रुपये आपका आएगा। कितने रुपये आया, निन्यानवे रुपये। अब आपसे एक किलो सेब का मूल्य, एक किलो सेब का मूल्य है, जो एप्पल आपका होता है तो उसका जो मूल्य होगा वो कितना होगा, वो दिया गया आपका रुपये अस्सी। तो तीन चौथाई किलोग्राम सेब का मूल्य, तीन एक और तीन चौथाई किलोग्राम, तो एक और तीन चौथाई, तीन चौथाई सेब का मूल्य कितना हो गया आपका, यह आपका हो जाएगा एक सही तीन बटे चार गुना अस्सी, तो कितना हो गया आपका सात बटे चार गुना अस्सी, तो रुपये यानी ये आप काट लीजिए चार दूनी आठ, बीस आपका हो गया, और बीस सत्ते कितना होता है यानी सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस रुपये के आपके क्या हो गए, सेब आपके हो गए। तो कुल मूल्य आपको निकालना है, टोटल जो अमाउंट हुआ, कुल मूल्य जो आपका हुआ वो कितना होता है, ये आप देख लीजिए। निन्यानवे, एक सौ चालीस रुपये के तो आपके सेब हो गए और निन्यानवे रुपये के आपके संतरे हो गए। तो इनको अगर जोड़ेंगे तो ये आपका रुपये में कितना आया, दो सौ उनतालीस। कितने रुपये आपका आ जाएगा, ये आपका आएगा दो सौ उनतालीस रुपये आपका है। कितने रुपये आया, दो सौ उनतालीस आपका आएगा। तो कितने रुपये आया बच्चों, दो सौ उनतालीस रुपये। तो टोटल जो उसने फल खरीदे उनका मूल्य आया दो सौ उनतालीस, एक सौ चालीस रुपये के आपके संतरे, निन्यानवे रुपये के आपके सेब है। ऑप्शन फर्स्ट आपका है रुपये दो सौ उन्नीस, ऑप्शन सेकंड रुपये दो सौ उनतीस, ऑप्शन थर्ड रुपये दो सौ उनतालीस। तो राइट आंसर क्या आपका, ऑप्शन थर्ड रुपये दो सौ उनतालीस आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। क्वेश्चन दिया गया आपका थर्टी फाइव, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार पाँच में यह उल्लेख किया गया है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी, सुसंगत और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यहाँ महत्वाकांक्षी से तात्पर्य निम्नलिखित में से किसकी उपलब्धि है, तो किसकी उपलब्धि होगी? ऑप्शन फर्स्ट गणित के संकीर्ण उद्देश्य लक्ष्यों की, ऑप्शन बी गणित को अन्य विषयों से जोड़ने की, ऑप्शन थर्ड गणित के अनुप्रयोग की, ऑप्शन फोर्थ गणित के उच्च उद्देश्यों लक्ष्यों व लक्ष्यों की। ये आपकी उद्देश्य लक्ष्यों की आपका है। तो राइट आंसर आपका बताना है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन फोर्थ है गणित के उच्च उद्देश्य लक्ष्यों की। तो किसकी उपलब्धि है ये? गणित के उच्च उद्देश्यों और लक्ष्यों की आपकी है। तो गणित के ऊंचे उद्देश्य लक्ष्य की प्राप्ति होगी। तो क्वेश्चन थर्टी फाइव का ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। क्वेश्चन क्या आपका थर्टी सिक्स आपका दिया गया है, कक्षा सेकंड में सम संख्या और विषम संख्या की संकल्पना का परिचय मूर्त प्रत्यक्ष वस्तुओं का दी गई संख्या का साथ युगलन के क्रियाकलाप द्वारा दिया गया। इसके पश्चात शिक्षिका ने छात्रों से यह जांच करने के लिए कहा है कि वे यह देखें कि, तो क्या देखें, वो पहला आपका दिया गया है फर्स्ट क्या आपका, रंगों के डिब्बों में क्रेयानों की कुल संख्या सम है अथवा विषम। सेकंड है आपका, उनकी गणित की कॉपी में कागजों पेजों की संख्या सम है अथवा विषम, क्रेयानों पेजों की सम अथवा विषम संख्या ज्ञात करने का यह कार्य है। चलिए अब इसके ऑप्शन दिए गए। ऑप्शन फर्स्ट आपका है, ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया अधिगम के लिए मूल्यांकन है। ऑप्शन बी सेकंड है अधिगम के रूप में मूल्यांकन है। ऑप्शन थर्ड अधिगम के अंत में मूल्यांकन है। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन दिया गया ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका है अधिगम का मूल्यांकन है। तो आपको ऑप्शन इसके चेक करते हैं करने हैं। ऑप्शन फर्स्ट जो आपका राइट आंसर है अधिगम के लिए क्या है मूल्यांकन है। तो क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन है राइट आंसर है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या आपका, जिस प्रकार शिक्षक, जिस प्रकार क्या होता है जो शिक्षक आपका होता है, टीचर आपका होता है, उसने छात्रों से डिब्बों के सम या विषम होने की जांच के लिए कहा कि इस प्रकार का जो कार्य होगा वो क्या होता है अधिगम का मूल्यांकन के लिए आपका इम्पोर्टेंट होता है। तो अधिगम के लिए मूल्यांकन आपका राइट आंसर है, ऑप्शन फर्स्ट इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। क्वेश्चन दिया गया आपका थर्टी सेवन है, कक्षा सेकंड में व्यकलन घटाने के प्रचालन की व्याख्या करने के पश्चात शिक्षक ने श्यामपट्ट पर नीचे दिया गया चित्र खींचा और बच्चों से रिक्त वृत्तों को भरने के लिए कहा। तो ये <coughs> ये आपको फिगर आपको दी गई है। चलिए फिगर आपने देख ली, फिगर आपको दी गई है। इसमें अब आपका आगे क्या दिया गया है, आगे आपका है, चलिए फिगर आपने देख ली। अब इसके ऑप्शन आप देखिए, इस अभ्यास का उद्देश्य है, तो उद्देश्य क्या है, ऑप्शन फर्स्ट संकलन और व्याकलन की कुशलता को प्रबल करना, ऑप्शन सेकंड संकलित मूल्यांकन, ऑप्शन थर्ड छात्रों के लिए मजेदार क्रियाकलाप की व्यवस्था करना, ऑप्शन फोर्थ मस्तिष्क का गणितीकरण। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपका संकलन और व्याकलन की कुशलता को प्रबल करना। क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट आपका दिया गया है, नीचे दिए गए चित्र में कुल कितने आयत है? उपरोक्त प्रश्न जांच कर रहा है। उपयुक्त जो प्रश्न है वो क्या कर रहा है? जांच कर रहा है। चलिए इसके अब आपको दिया गया है ऑप्शन फर्स्ट आपका है शिक्षार्थी के ज्ञान की, ऑप्शन सेकंड शिक्षार्थी के समझ बोधगम्यता की, नेक्स्ट ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड शिक्षार्थी की सृजनात्मकता की, ऑप्शन फोर्थ शिक्षार्थी के याद करने की शक्ति को। तो राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का ऑप्शन सेकंड शिक्षार्थी के समझ बोधगम्यता की। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, नीचे दिया गया कौन सा क्रियाकलाप कक्षा थर्ड के छात्रों की समस्याओं को हल करने की कुशलता में वृद्धि के लिए है? ऑप्शन फर्स्ट कोई वर्ग पहेली जिसमें सीखे गए सभी मुख्य पदों जैसे सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या आदि के संकेत सुराग दिए गए हो। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है option number second, option second अब आपका दिया गया है कोई सामूहिक परियोजना प्राथमिक कक्षाओं के छात्रों को समान रूप से चार सदनों स्कूलों की सदन प्रणाली में किस प्रकार विभाजित किया जाए ताकि हर सदन में खेल, कला, सांस्कृतिक और शैक्षिक क्रियाकलाप के प्रतिभाशाली छात्र हो। ऑप्शन थर्ड कक्षा में संख्या और प्रचालन विषय पर अंतरावर्ग पहेली प्रतियोगिता आयोजित करना। ऑप्शन फोर्थ कोई कार्यपत्रक जिसमें चार मूल प्रचालनों पर समस्याएं जैसे ज्ञात कीजिए पच्चीस इंटू चौंतीस, चार सौ ग्यारह प्लस ग्यारह, चार सौ इक्यावन प्लस ग्यारह आदि दी गई है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है कोई सामूहिक परियोजना प्राथमिक कक्षाओं के छात्रों को समान रूप से चार सदनों स्कूलों की सदन प्रणाली में किस प्रकार विभाजित किया जाए ताकि हर सदन में खेल, कला, सांस्कृतिक और शैक्षिक क्रियाकलाप के प्रतिभाशाली छात्र हो। तो इसका ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है थर्टी नाइन क्वेश्चन का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कक्षा थर्ड में गुणन की इकाई में अनुमोदित मूल संकल्पना है। ऑप्शन फर्स्ट दो अंकीय संख्या को दो अंकीय संख्या से गुना करना। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सेकंड आपका दिया गया है गुणन के गुणधर्म, क्रय गुण और समूह गुण। ऑप्शन थर्ड गुणन पर आधारित शब्द समस्या। ऑप्शन फोर तीन अंकीय संख्याओं को दस से गुना करना। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन सेकंड राइट होगा, गुणन के गुणधर्म, क्रय गुण और समूह गुण। क्वेश्चन फोर्टी का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, क्वेश्चन दिया गया आपका 41, भिन्न की इकाई से शिक्षक ने छात्रों से किन्हीं पांच भिन्नों की सूची बनाने के लिए कहा, यह प्रश्न संकेत करता है। ऑप्शन फर्स्ट सोचने के उच्च स्तर को, ऑप्शन सेकंड विश्लेषणात्मक सोच को, ऑप्शन थर्ड त्रिविमीय आकाशीय सोच को, ऑप्शन फोर्थ सोचने के निम्न स्तर को। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन फोर्थ राइट होगा, यानी सोचने के निम्न स्तर को। तो क्वेश्चन नंबर 41 का ऑप्शन फोर्थ क्या आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन 42 आपको दिया गया है, किसी अभ्यास में प्रश्न था P यानी P से लेके Q तक तथा R से लेके S रेखाखंड की लंबाई मापिए। क्या मापनी है? लंबाई मापिए। तो बच्चे ने उत्तर दिया ए बी की लंबाई 5 सेंटीमीटर, ए बी की लंबाई 3 सेंटीमीटर। यह संकेत करता है। तो क्या संकेत करा उन्होंने? ए बी की जो लंबाई है 5 सेंटीमीटर और ए बी की लंबाई 3 सेंटीमीटर। ऑप्शन फर्स्ट संकल्पनात्मक त्रुटि को, ऑप्शन सेकंड कार्यविधिक त्रुटि को, ऑप्शन थर्ड रेखाखंड का नाम ए बी लिखने की आदत है के कारण त्रुटि को, ऑप्शन फोर्थ पढ़ने की त्रुटि को। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन थर्ड, जो रेखाखंड का जो नाम है ए बी लिखने की आदत के कारण त्रुटि को। तो क्वेश्चन 42 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो प्रश्न में जो रेखाखंड आपको दिया गया पी क्यू तथा आर एस दिया गया था, लेकिन जो बच्चा है उसकी जो आदत थी क्या, यानी उसने आदत के कारण क्या किया, उसने पी क्यू आर एस ना बोलकर उसे भी ए बी का नाम दे दिया। क्या दे दिया? ए बी का नाम आपका दे दिया। तो क्वेश्चन 42 का ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, शिक्षिका ने कक्षा फिफ्थ में समाचार पत्र वितरित करके छात्रों से सबसे बाद के मैच में भारतीय टीम के खिलाड़ियों के क्रिकेट के स्कोर को पढ़ने के लिए कहा। इसके पश्चात उसने छात्रों से इन स्कोरों का दंड ग्राफ खींचने के लिए कहा। वह शिक्षिका प्रयास कर रही थी। तो क्या प्रयास कर रही थी? अब ऑप्शन देखते हैं इसके एक एक करके। ऑप्शन फर्स्ट, छात्रों की वास्तविक जीवन और गणितीय संकल्पनाओं के बीच संबंध जानने में सहायता करने की। ऑप्शन सेकंड, परियोजना उपगमन द्वारा छात्रों को शिक्षा देने की। ऑप्शन थर्ड, कक्षा को आनंदमय एवं अभिव्यक्तशील बनाने की। ऑप्शन फोर्थ, छात्रों की तार्किक क्षमता में वृद्धि करने की। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट होगा, छात्रों की वास्तविक जीवन और गणितीय संकल्पनाओं के बीच संबंध जानने में सहायता करने की। तो क्वेश्चन 43 का ऑप्शन नंबर ए जो फर्स्ट आपका राइट आंसर है।
नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन क्या आपका 44 क्वेश्चन दिया गया आपका, कक्षा फोर्थ के कक्षा जो चौथी है उसके किसी छात्र को निम्नलिखित सब समस्या दी गई। मुंबई में 336 बस स्टॉप है, दिल्ली में मुंबई से 127 बस स्टॉप अधिक है, तो दिल्ली में कुल कितने बस स्टॉप है? छात्र ने उपरोक्त समस्या का उत्तर इस प्रकार लिखा। तो क्या लिखा, 336 मुंबई के हो गए और दिल्ली के 336 प्लस 127 आपका हो गया, यानी 127 उसने लिख दिया। तो इस तरह आपका लिखा हुआ है। तो इसमें क्वेश्चन में आपका दिया गया दिल्ली में कुल 336 प्लस 127 ये आपका दिया गया है। तो छः छः बारह एक तेरह आपका दिया गया है, तीन दो पाँच और एक छः, तीन और एक चार, यानी चार सौ तिरसठ बस स्टॉप दिल्ली में है। शिक्षक इस छात्र के प्रदर्शन के विषय में क्या रिपोर्ट देगा? तो देखते हैं अब ऑप्शन में क्या रिपोर्ट वो देगा। तो रिपोर्ट देखेंगे इसमें क्या रिपोर्ट देता है। चलिए ऑप्शन फर्स्ट आपका है, ऑप्शन फर्स्ट दिया गया छात्र सही उत्तर ज्ञात कर सकता है परंतु उसकी अभिव्यक्ति निकृष्ट है। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सेकंड, छात्र समस्या को समझने और उसका विश्लेषण करने में अच्छा है तथा उसकी समस्या हल करने की योग्यता प्रशंसनीय है। नेक्स्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर थर्ड, छात्र ने सही क्रियाविधि नहीं अपनाई, उसे अधिक अभ्यास की आवश्यकता है। ऑप्शन फोर्थ, छात्र सभी आवश्यक चरणों को लिखने की योग्यता नहीं रखता। तो अभी आपने देखा जो उसने सॉल्यूशन किया है वो क्या उसका करेक्ट सॉल्यूशन था। तो इसका राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है, उसने सही तरह जोड़ा था और उसकी जो समस्या हल करने की जो योग्यता है वो क्या है, प्रशंसनीय है, क्योंकि उसने एकदम सटीक उत्तर अपना दिया है, यानी अच्छी तरह उसने ऐड करके क्या किया है, जोड़ के उसका एग्जैक्ट आंसर आपका आया है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है, छात्र समस्या को समझने और उसका विश्लेषण करने में अच्छा है तथा उसकी समस्या हल करने की जो योग्यता है वो क्या है, प्रशंसनीय है। तो आप देख ही रहे हो। तो क्वेश्चन 44 का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। आप जैसे आप डेली आप ओल्ड पेपर आपको मिल रहे हैं तो प्रीवियस ईयर के जो आप पेपर कर रहे हो, ओल्ड पेपर आप जो कर रहे हो उनसे जो आपकी लैंग्वेज है, लैंग्वेज आपकी एग्जैक्ट आपके सेम है, लेकिन जो संख्या है सिर्फ वो चेंज आपकी हो रही है। तो संख्या जो है आपको चेंज मिलेगी, लेकिन जो आपके क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो आपकी एज इट इज़ है, लेकिन संख्या क्या उसमें घटबढ़ आपकी रही है, यानी संख्या चेंज करके आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लेकिन जो संख्या का आपका चेंज मिलेगा, लेकिन जो लैंग्वेज आपकी वो सेम ही आपको रहेगी। अगर आप ओल्ड पेपर सारे निकाल लेते हो तो आपका जो कंसेप्ट आपका है पेपर का वो आपको समझ लोगे। तो कंसेप्ट अगर आपका क्लियर हो गया, कंसेप्ट आपने समझ लिया, तो जो आपका पेपर है, जो आप पेपर दोगे तो वो भी आप इजीली पास कर लोगे, आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको ओल्ड पेपर जो आपको सॉल्यूशन के साथ करवाए जा रहे हैं, ओल्ड पेपर आप कीजिए।
साथ साथ आप ओल्ड पेपर के आपको जो बुक मिल रही है बहुत ही कम प्राइस पर, तो वो आप परचेज कर लीजिए। एक सौ अट्ठारह रुपये कोई ज़्यादा बड़ी बात आपकी नहीं है। तो CTET के पेपर फर्स्ट आपको मिलेगा, पेपर सेकंड आपका है और ईवीएस के नोट्स आपको मिल जाएंगे। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साइट का, आप परचेज कर लीजिए और अपनी जो तैयारी है यानी ओल्ड पेपर आप निकालते रहिए। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, किसी छात्र को नीचे दी गई संख्याओं को पढ़ने के लिए कहा गया। ये आपको दिया गया तीन सौ छः, चार सौ आठ, चार हज़ार आठ और चार हज़ार दस आपको दिया गया। उसने इन्हें इस प्रकार पढ़ा, तीस छः चालीस आठ चार सौ आठ चालीस दस पढ़ने में त्रुटि का कारण है कि। ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया है। ऑप्शन फर्स्ट क्या आपका, छात्र को गणित की कक्षा अच्छी नहीं लगती और कक्षा उबाऊ कष्टदायक लगती है। ऑप्शन सेकंड, छात्र ने स्थानीय मान की संकल्पना तो समझ ली है परंतु उसका उपयोग नहीं जानता। ऑप्शन थर्ड, छात्र गणित का अध्ययन करने के लिए उपयुक्त नहीं है। ऑप्शन फोर्थ, छात्र स्थानीय मान की संकल्पना को नहीं समझता है और उसे केवल दो अंकीय संख्याओं को पढ़ना आसान लगता है। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट है। जो छात्र है, जो स्थानीय मान आपके है उनकी जो संकल्पना है उनको नहीं समझता, तो उसे संकल्पना का नहीं पता है, वो केवल दो अंक जो संख्या है उनको पढ़ना आसान लगता है। यानी जैसे आपको बारह तेरह इस तरह की, यानी दो डिजिट वाली जो संख्या आपके दो संख्या वाली को उसे पढ़ना आसान लगता है। तो जो बच्चा है इसका जो राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट होगा। क्वेश्चन था आपका forty six, question number forty five आपका इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी है। तो जैसे तीन सौ छः, तीन सौ छः को तीस छः पढ़ने से तात्पर्य क्या आपका, उसने तीन सौ छः आपका पढ़ा तो उससे तात्पर्य क्या हुआ कि जो छात्र है वो स्थानीय मान की संकल्पना को नहीं समझता है और उसे केवल दो अंक वाले पढ़ने आसान लगती है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, कक्षा फोर्थ के लिए समय के मूल्यांकन का के प्राचल होगा या होगे। चलिए अब इसके ऑप्शन आपको दिया गया। ऑप्शन फर्स्ट, केवल सदृश घड़ी पर समय पढ़ना। ऑप्शन सेकंड, अंकीय घड़ी और सदृश घड़ी पर समय पढ़ना, आधा घंटा अधिक, चौथाई घंटा अधिक, चौथाई घंटा कम, ए एम पी एम की संकल्पना मिनट और सेकंड में संबंध। ऑप्शन थर्ड, केवल अंकीय घड़ी पर समय पढ़ना, ए एम और पी एम की संकल्पना। ऑप्शन फोर्थ, केवल अंकीय घड़ी पर समय पढ़ना। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर सेकंड राइट होगा, अंकीय घड़ी और सदृश घड़ी पर समय पढ़ना, आधा घंटा अधिक, चौथाई घंटा अधिक, चौथाई घंटा कम, ए एम पी एम की संकल्पना मिनट और सेकंड में संबंध। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में उल्लिखित गणित की लंबी आकृति संकेत करती है। ऑप्शन फर्स्ट, चुनौतीपूर्ण समस्याओं को हल करना। ऑप्शन सेकंड, गणित के खेलों का सृजन। ऑप्शन थर्ड, हस्तसिद्ध अनुभव प्रदान करना। ऑप्शन फोर्थ, एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ राइट है, एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना। क्वेश्चन 47 का ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित पर विचार कीजिए तो पाँच प्लस तीन इक्वल क्वेश्चन मार्क। इस सीमित उत्तर प्रश्न का तदनुरूपी मुक्त उत्तर प्रश्न होगा। ऑप्शन ए पाँच और तीन का योग ज्ञात कीजिए। ऑप्शन सेकंड, पाँच में क्या जोड़ा जाना चाहिए ताकि आठ प्राप्त हो। ऑप्शन थर्ड, कोई ऐसी दो संख्याएं बताइए जिनका योग आठ है। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर्थ, पाँच और तीन का योग क्या होगा। तो राइट क्वेश्चन में अब आपसे क्वेश्चन जो 48 है इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है, कोई ऐसी दो संख्या बताइए जिनका योग क्या हो, आठ है। तो इसमें आपका क्वेश्चन क्या था, पाँच प्लस तीन इक्वल क्या था, क्वेश्चन मार्क। तो यदि जो इस मुक्त उत्तर हो तो इसका आपको उत्तर आपको बताना था। तो इसका प्रश्न था, प्रश्न क्या था कि कोई ऐसी संख्या बताओ दो जिसका योग क्या आता हो, आठ आपका होता हो। तो पाँच प्लस तीन आपकी वही संख्या है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन दिया गया आपका 49, फरहान ने विद्यालय के पुस्तकालय में जाने पर यह पाया कि कहानी अनुभाग में रखी सौ पुस्तकें नष्ट हो गई है, बीस पुस्तकों का किसी को पता नहीं है, दो सौ उन्नीस पुस्तकें अलमारी में रखी है और एक सौ बत्तीस पुस्तकों को बच्चों को पढ़ने के लिए दिया गया है। पुस्तकालय में कुल कितनी कहानी की पुस्तकें थी? शिक्षक इस प्रश्न द्वारा निम्नलिखित किस मूल्य को बढ़ा, मूल्य को क्या कर सकता है, पढ़ा सकता है। अब आपके ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन फर्स्ट अन्य की सहायता करना, ऑप्शन सेकंड अन्य के साथ पुस्तकों की साझेदारी करना, ऑप्शन थर्ड पुस्तकों की अच्छी देखभाल करना, ऑप्शन फोर्थ सहयोग की संवेदनशीलता। तो राइट आंसर क्या हुआ इसका? राइट आंसर आपका ऑप्शन थर्ड है, पुस्तकों की अच्छी देखभाल करना। तो इस जो पर, इसके क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इसका जो मूल्य है उसको क्या था, यानी पुस्तकों की अच्छी देखभाल करना पढ़ा जाएगा। तो क्वेश्चन 49 का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, सत्तर पाँच सौ साठ में पाँच और छः के स्थानीय मानों का गुणनफल आपसे पूछा गया है। तो देखिए ये स्थानीय मान वाला क्वेश्चन आपका आता ही आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका होता है। स्थानीय मान हुआ या स्थानीय और अंत्य मान में अंतर आपका पूछा जाता है। ये दो क्वेश्चन क्या होते हैं आपके आते ही आते हैं, यानी स्थानीय मान और जो आपका स्थानीय मान और आपका दो क्वेश्चन आते हैं, अंतर्मान में क्या होता है आपका अंतर आता ही आता है। चलिए अब जो क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, स्थानीय मान और अंकित मान आपका होता है। स्थानीय और अंकित मान में अंतर वाला जो क्वेश्चन होता है इंपॉर्टेंट आपका है, आता ही आता है, इसमें संख्या आपको चेंज मिलेगी। चलिए अब आपको जो दिया गया सत्तर पाँच सौ साठ, क्या संख्या आपकी है सत्तर पाँच सौ साठ में पाँच का स्थानीय मान, तो पाँच का स्थानीय मान क्या हो गया पाँच सौ आपका हो गया। तो छः का इसमें सत्तर पाँच सौ साठ में किसका छः का स्थानीय मान, तो छः का जो स्थानीय मान होगा वो क्या होगा आपका साठ आपका हो गया। तो इनका गुणनफल आपका यानी गुणनफल आपसे पूछा गया, तो पाँच सौ गुना साठ, तो इसका जो आपका आएगा उत्तर ये आपका हो जाएगा तीन बार आपकी क्या हो गई जीरो आपकी आ गई, देन पाँच अंक तीस, तो ये हो गया आपका तीस हज़ार। क्या हुआ तीस हज़ार आपका आ जाएगा। ऑप्शन ए तीन सौ, ऑप्शन सेकंड तीन हज़ार, ऑप्शन थर्ड तीस हज़ार, ऑप्शन फोर तीस। तो राइट आंसर क्या होगा आपका तीस हज़ार। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का ऑप्शन थर्ड तीस हज़ार आपका राइट आंसर होगा। स्थानीय मान का गुणनफल आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, ये आपका दिया गया तीस दस तीन सौ एक को तिरालीस से भाग करने पर भागफल है, तो भागफल आपसे पूछा गया है। तो इसका जो आपको दिया गया तिरालीस से भाग करने पर भागफल, तो तीस <clears throat> ये आपका है, तो इजीली ये आपको ये आपको दिया गया तिरालीस, तो तिरालीस से हम इसे भाग जैसे ही करेंगे तो तीस दस तीन सौ एक आपको दिया गया, तो तीस से क्या करना है इसे भाग करना है, तो तिरालीस ये आपका चलेगा सात, तिरालीस सत्ते आपका चलेगा तिरालीस सत्ते। तो देखिए यहाँ पर आप इसके मल्टीप्लाई आप कर लीजिए, तिरालीस सत्ते कितने होते हैं सात इक्कीस, दो आपका बचा सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस, तो तीन सौ एक आपका हो जाएगा। तो सत्ते क्या हुआ आपका तीन सौ एक आपने चला, तो यहाँ पर क्या आपका जीरो आपका बचता है, यहाँ पर आपने जीरो उतार लिया, फिर आपने यहाँ पर जीरो लगाई, देन आपने तीन आपने उतारा, फिर आपने जीरो लगाई, फिर इसके बाद जीरो एक, तो आपने कितनी जीरो लगाई तो तीन जीरो आपकी आएगी, फिर आपने सत्ते चला, कितना चला सत्ते, तो तीन सौ एक आपका हो गया, तो सात ये आपका होगा सत्तर हज़ार सात। तो आंसर क्या होगा आपका, जो भागफल आपका आया वो आया आपका सत्तर हज़ार सात आपका आएगा। ऑप्शन ए सत्तर सात सौ सात, ऑप्शन सेकंड सात या आपका सत्तर हज़ार सात है, ऑप्शन थर्ड सात हज़ार सतहत्तर, ऑप्शन फोर्थ सात ऑप्शन फोर्थ आपका दिया गया है सात हज़ार सात, तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर सेकंड सत्तर हज़ार सात आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी जो क्वेश्चन था आपका फिफ्टी वन, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number fifty two. Next question अब आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है। चलिए क्वेश्चन नंबर अब आपका है फिफ्टी टू, गुणनफल आपका दिया गया तीन हज़ार एक गुना एक सौ एक में से क्या घटाया जाए जिससे कि आपका या आपको तीन सौ तीन सौ ग्यारह प्राप्त हो। तो बताइए जो गुणनफल आपको दिया गया है तीन हज़ार एक गुना एक सौ एक में से ऐसा क्या घटाया जाए जो आपको प्राप्त क्या हो, तीन सौ तीन सौ ग्यारह आपको प्राप्त हो। चलिए अब मान लिया हमने जो संख्या आपका है माना, यानी सपोज आपने कर लिया जो संख्या माना संख्या के गुणनफल, माना संख्या के गुणनफल, गुणनफल जो आपका है गुणनफल से क्या घटाया गया, एक्स घटाया गया, तो एक्स घटाया जाए तो इसमें आपको संख्या दी गई है तीन हज़ार एक गुना एक सौ एक, तो माइनस क्या एक्स आपने घटाया, क्या घटा लिया, एक्स आपने घटा लिया, तो क्या प्राप्त हो आपको तीन सौ तीन सौ ग्यारह आपको प्राप्त होता है। फिर आपको अगर आप तीन सौ जो आपको दिया गया है तीन हज़ार एक गुना एक सौ एक की अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो क्या आपको प्राप्त होता है, ये आपको प्राप्त हुआ तीस इकतीस जीरो एक आपको प्राप्त होता है। तो माइनस क्या आपका एक्स आपको दिया गया है, देन आपकी जो संख्या है तीन सौ तीन सौ ग्यारह ये आपको दिया गया है, तो एक्स एक्स आपका इधर आ जाएगा, जो आपकी तीस इकतीस जीरो एक वाली संख्या है वो आपकी इस दूसरी साइड आपकी चलेगी जाएगी, यानी राइट हैंड साइड पर आपकी आ जाएगी। तो जैसे ही आप राइट हैंड साइड पर ही आपकी जाएगी, सीधे हाथ पर आपकी जाएगी, तो ये क्या हो जाएगा, यानी ये आपका इसमें से जो आपकी संख्या यानी तीस इकतीस जीरो एक माइनस क्या आपका होगा तीन सौ तीन सौ ग्यारह, तो इसके में से आपको माइनस इसमें से करेंगे, तो जैसे ही हम इसमें से माइनस करेंगे तो आपका x is equal to क्या आएगा आपका, देख लीजिए ये आपका एक में से एक गया आपका जीरो बचता है। फिर यहाँ पर आपका दस रहा, दस में से एक आपने घटाया कितना बचा, नौ आपका बचेगा। फिर यहाँ पर आपका दस होगा, दस में से तीन आपने घटाया तो कितना बचेगा, सात आपका बचेगा, सात बचा। फिर आपका यहाँ पर रहता है दो, कितना बचेगा, दो आपका बचेगा। आगे की संख्या तीस तीस आपके ये आपस में माइनस हो जाएगी यानी कट जाएगी, तो ये आपका जो संख्या आपकी बची वो क्या बची, एक्स की इक्वल टू आपकी आई, यानी कितना आपको प्राप्त होगा, यानी कितना घटाया जाए, यानी सैंतीस सौ नब्बे अगर हम आप घटाते हैं तो हमें तीन सौ तीन सौ ग्यारह प्राप्त होगा।
<coughs> तो चलिए अब ऑप्शन चेक करते हैं। इसके ऑप्शन फर्स्ट आपका है सैंतीस सौ नब्बे, ऑप्शन सेकंड दो हज़ार नब्बे, ऑप्शन थर्ड उनतीस सौ सत्तर, ऑप्शन फोर दो सौ सत्तर। तो राइट आंसर क्या आपका सत्ताईस सौ नब्बे। क्वेश्चन फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू का ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है सैंतीस सौ नब्बे आपका राइट आंसर है। तो सैंतीस सौ नब्बे अगर हम घटाएंगे तो हमें जो प्राप्त संख्या होगी वो होगी हमें तीन सौ तीन सौ ग्यारह प्राप्त होगी। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। क्वेश्चन अब आपको दिया गया क्वेश्चन नंबर क्या आपका फिफ्टी थ्री क्वेश्चन अब आपका है। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी थ्री। छत्तीस और साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज प्लस अट्ठारह और पैंतालीस का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड बराबर है। क्या है? बराबर आपका है। तो ये आपका एक तो छत्तीस साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज आपको दिया गया है, तो ये प्लस का साइन ना हो क्या आपका डिवाइड का साइन आपका है, डिवाइड का आपका साइन है, भाग का। <coughs> चलिए अब जो आपका छत्तीस और साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज जो आपको संख्या दी गई है छत्तीस हो गई, संख्या आपकी है छत्तीस और साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज का सबसे छोटा सार्वगुणज, तो सार्वगुणज आपको जो कि आपका सार्वगुणज क्या होता है आपका लैस है आपका होता है, सार्वगुणज होगा आपका लैश है, तो आपको एलसीएम या लैश आप बोल लीजिए, लैश आपको निकालना है। तो लैश जैसे आप निकालोगे तो ये आपको प्राप्त होगा दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, ये आपके गुणनखंड आपके हो गए। इसके बाद आपको निकालना है अट्ठारह और पैंतालीस का सबसे छोटा सार्वगुणनखंड। सार्वगुणनखंड होता है आपका मैस है, तो सार्व सबसे बड़ा, इसमें क्या आपका अट्ठारह और पैंतालीस का सबसे बड़ा सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड आपको निकालना है, सार्वगुणनखंड। तो सार्वगुणनखंड होगा आपका मैश है, तो जैसे ही आप मैश से निकालोगे जो संख्या आपको प्राप्त होगी वो हो गई आपकी नौ, तो नौ आपका सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड आपका है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि जो सार्वगुणज और सार्वगुणन का बराबर क्या आएगा, यानी एक सौ अस्सी से आप अगर आपने एक सौ अस्सी को डिवाइड कर दिया नौ से तो कितना आपका होगा, नौ दूनी अठारह, बीस आपका आएगा। कितना है आपका बीस आपका आंसर आएगा। ऑप्शन फर्स्ट बीस, ऑप्शन सेकंड तीस, ऑप्शन थर्ड चालीस, ऑप्शन फोर टेन। तो राइट आंसर क्या आपका बीस। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री का ऑप्शन फर्स्ट बीस जो है आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन फिफ्टी थ्री का ऑप्शन फर्स्ट बीस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, दस ढाई प्लस ग्यारह सैकड़े प्लस बारह इकाई बराबर है, तो बराबर है तो ये आपको दिया गया दस, क्या आपकी दस आपकी ढाई है, दस ढाई, तो दस ढाई क्या होता है आपका, दस गुना दस बराबर सौ आपका हो गया। इसके बाद आपको ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है, इसकी लैंग्वेज आपकी जो होती है सेम होता है, लेकिन जो संख्या आपको बार बार आपको चेंज हुई मिलेगी। चलिए अब आपका दिया गया आगे ग्यारह सैकड़ा, कितना सैकड़ा, ग्यारह सैकड़ा, ग्यारह आपका सैकड़ा हो गया। तो ये हो गया आपका, ये आपको पता है वंस टेंस थाउजेंड की इसमें बात करें तो वंस टेंस इसमें आपका आ रहा है। तो चलिए ये आपका सैकड़ा क्या होता है, हंड्रेड आपका हो गया, वंस आपका इकाई होता है और टेंस क्या होता है आपका, ढाई होता है। <coughs> चलिए सैकड़ा आपका दिया गया ग्यारह सैकड़ा, इलेवन इंटू टेन, तो कितना हो गया इलेवन इंटू हंड्रेड, जैसे आप करोगे ये आपका हो जाएगा ग्यारह सौ। इसके बाद आपको बारह आपको इकाई दिया गया, बारह क्या आपका इकाई है, तो बारह इज इक्वल टू आपका क्या होगा, बारह ही आपका होगा। चलिए अब ये आपका हो गया सौ प्लस ग्यारह सौ प्लस बारह, तो कितना आपका होगा, ये आपका बैठ जाएगा बारह बारह, क्या बैठा बारह बारह आपका होगा। चलिए ऑप्शन चेक करते हैं इसका, ऑप्शन फर्स्ट बारह तेरह, ऑप्शन सेकंड एक सौ ग्यारह जीरो बारह, ऑप्शन थर्ड दस ग्यारह बारह, ऑप्शन फोर्थ बारह बारह। तो राइट आंसर क्या आपका, ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट है बारह बारह। क्वेश्चन फिफ्टी फोर का ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर है बारह बारह, इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर का option number fourth right answer है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, बयालीस के गुणनखंडों की संख्या है। तो बयालीस के जो गुणनखंड है उनकी संख्या क्या होगी, ऑप्शन बयालीस के गुणनखंडों की संख्या आपसे पूछी गई है। तो बयालीस के जो गुणनखंड है उनकी संख्या आपकी देखिए, एक आपकी होगी, दो आपकी होगी, तीन हो गई, छः से ये आपका कट जाएगा, सात से भी कटेगा, चौदह से भी आपका कटेगा, इक्कीस से भी कटेगा और बयालीस से भी आपका कट जाएगा। तो इसकी जो संख्या आपकी हुई एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी आठ संख्या आपकी है। तो आठ गुणनखंड आपके आए, बयालीस के जो गुणनखंड आए आठ गुणनखंड आपके आते हैं। ऑप्शन फर्स्ट सात, ऑप्शन सेकंड आठ, ऑप्शन थर्ड नौ, ऑप्शन फोर्थ छः। तो राइट आंसर क्या आपका आठ। क्वेश्चन फिफ्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सेकंड आपका आठ जो आपका सही उत्तर होगा। गुणनखंड आप कैसे निकालोगे, ये आपको बयालीस आपको दिया गया, ये आपका चलिए गुणनखंड निकालने के बाद बयालीस आपका दिया गया तो दो आपका होगा, तो एक से आपका निकल जाएगा, <coughs> फिर आपका है दो, ये आपका होगा इक्कीस दूनी बयालीस, देन आपका दो ये आपका तीन से होगा तो सात आपका हो जाएगा, सात इक्कीस, फिर सात एकम सात, एक तो ये हो गया आपका, एक आपका होता है कैसे, ये बयालीस जो आपका दिया गया बयालीस के गुणनखंड आपको करना है, तो एक से आपका बयालीस कितनी बार कटा, बयालीस, ये आपका बयालीस एकम बयालीस, दो से अगर हम कटे काटेंगे इसे तो दो से ये आपका इक्कीस दूनी बयालीस आपका हो गया। फिर तीन से जैसे हम इसे काटेंगे ये आपका हो गया, ये आपका होगा चौदह, चौदह अट्ठाईस चौदह तीन बयालीस आपका हो गया चौदह। इसके बाद छः से ये आपका कटेगा छः से, तो सात छंग बयालीस। तो ये देखिए आपका एक दो तीन छः सात चौदह इक्कीस और बयालीस, इसके क्या यानी ये आपके चार आठ आपके गुणनखंड है। तो ऑप्शन सेकंड क्या था आपका आठ ही इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number fifty six, fifty six question अब आपका है। क्वेश्चन में दिया गया आपका क्वेश्चन क्या है आपका फिफ्टी सिक्स जो क्वेश्चन आपका दिया गया है इसमें चलिए पूछा गया आपका चौंतीस अठासी को बारह से भाग करने पर प्राप्त जो शेषफल यानी रिमाइंडर आपका है और चौबीस अठहत्तर को ग्यारह से भाग करने पर जो प्राप्त आपका शेषफल या रिमाइंडर में अंतर आपसे पूछा गया है। तो पहली जो संख्या आपकी पहली संख्या जो आपको दी गई है बारह से किसको भाग करना है आपको चौंतीस अठासी को भाग करना है बारह से। तो बारह दूनी चौबीस, अगर हम छत्तीस चले गए यानी तिया हम चले गए तो वो ज़्यादा आपका हो जाएगा। तो बारह दूनी चौबीस आपका हो गया, बचा कितना दस आप, ये बच जाएगा आपका चार में से चार यानी दस आपका बचेगा। इसके बाद जैसे ही आप आठ उतार लोगे तो बारह निम्मा एक सौ आठ आपका होता है, बारह निम्मा क्या हो गया एक सौ आठ हो गया, ये आपका कट जाएगा। रिमाइंडर कितना बचा आपका आठ बचता है। दूसरी जो संख्या आपकी है वो ग्यारह से आपको डिवाइड करनी है, चौबीस अठहत्तर आपको संख्या दी गई है तो ग्यारह दूनी बाईस आपका हो गया, देन आपका दो बचेगा। फिर आपने सात उतार लिया तो ग्यारह दूनी बाईस आपका चले जाएगा, तो इसमें पाँच ये आपका ग्यारह दूनी बाईस आपका हो गया, ग्यारह दूनी बाईस आपका है तो ये आपका बचेगा पाँच, तो ये आपने आठ उतार लिया, क्या उतार लिया आठ आपने ले लिया। तो जैसे ही आप उतारो ये आप आपने उतारा तो अब इसमें कौन सी मारनी चलेगी आपका होगा ग्यारह पंजे पचपन, तो ग्यारह पंजे पचपन आपने लिया, बचता कितना यानी रिमाइंडर जो आपका शेषफल बचेगा तीन आपका बचेगा। तो अंतर इसमें पूछा गया तो आठ में से आपने तीन घटाया तो कितना बचा जो आपका आंसर आएगा यानी डिफरेंस जो इसमें आया पाँच का अंतर आपका आता है। ऑप्शन फर्स्ट आपका है पाँच, ऑप्शन सेकंड छः, ऑप्शन थर्ड सात, ऑप्शन फोर तीन। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट पाँच इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है पाँच आपका सही उत्तर होगा। तो दोनों का जो अंतर आया रिमाइंडर का वो आपका पाँच आता है, यानी आठ में से अगर आपने तीन को माइनस करा तो पाँच आपका बैठेगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, क्वेश्चन दिया गया आपका फिफ्टी सेवन, ये टाइम वाला क्वेश्चन भी आपका आता जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है।
क्वेश्चन दिया गया आपका 57, एक रेलगाड़ी स्टेशन पी से आठ बजकर आठ यानी सुबह के आठ बजकर अट्ठारह मिनट पर चलकर वो स्टेशन क्यू पर उसी दिन दस बजकर अट्ठाईस पी एम यानी रात के समय पर दस अट्ठाईस पर वो पहुंचते हैं, यानी सुबह आठ बजकर अट्ठारह मिनट पर वो निकलती है और दूसरा जो स्टेशन है आपका क्यू स्टेशन पर पहुंचते हैं उसी दिन की बात करें दस अट्ठाईस पर पहुंचती है। तो रेलगाड़ी द्वारा क्यू तक पहुंचने में जो लगा समय यानी समय आपसे पूछा गया, यानी जो उसने दूरी तय की है तो उस दूरी में उसे जो टाइम लगा, जो समय लगा, वो टोटल समय कितना लगा। तो ये आपका यानी जो रेलगाड़ी थी यानी पी से क्यू तक पहुंचने का लगा समय, तो क्यू से पी से क्यू तक वो गई तो जो समय लगा, क्या लगा समय, समय जो लगा था वो कितना लगा, वो आपका लगा दस अट्ठाईस, दस अट्ठाईस माइनस के आठ आठ अट्ठारह, इसमें से क्या कर दो, ये आपके ए एम के थे यानी सुबह के, ये आपका पी एम का समय था। जैसे ही आप इसे माइनस करोगे दस अट्ठाईस, ये आपका हो गया दस अट्ठाईस कितना बैठता है, दस अट्ठा दस जो अट्ठाईस आपका है पीएम का, तो ये आपका बैठेगा कितना, दस, ये आपका बाईस अट्ठाईस आपका बैठ जाएगा। यानी आपको पता है चौबीस घंटे का आपका टाइम पीरियड रहता है, यानी टाइम का। <coughs> तो इसमें से अब आपको बाईस अट्ठाईस में से बाईस अट्ठाईस में से माइनस आपको करना है, बाईस अट्ठाईस में से आपने आठ अट्ठारह ए एम को माइनस कर दिया तो ये आपका समय बैठेगा चौदह घंटे दस मिनट, चौदह घंटे दस मिनट का उसे समय लगता है। तो चौदह घंटे दस मिनट ऑप्शन फर्स्ट, चौदह घंटे दस मिनट ऑप्शन सेकंड, चौदह घंटे छियालीस मिनट ऑप्शन थर्ड, अट्ठारह घंटे छियालीस मिनट ऑप्शन फोर्थ, तेरह घंटे दस मिनट। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन फर्स्ट, चौदह घंटे दस मिनट का समय लगेगा। तो क्वेश्चन था आपका फिफ्टी सेवन, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन फर्स्ट है, यानी उसे जो समय लगा ट्रेन को पी से क्यू तक दूरी तय करने में जो समय लगा था, जो टाइम लगा वो फोर्टीन आवर टेन मिनट का लगता है, यानी चौदह घंटे दस मिनट का उसको समय लगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, चौदह लीटर दो सौ अस्सी मिलीलीटर संतरे का जूस और अट्ठारह लीटर आठ सौ तीस मिलीलीटर गाजर का जूस दोनों को एक साथ मिलाया गया। इस मिश्रण में से पंद्रह बोतलों को, जिनमें से प्रत्येक में 1.5 लीटर मिश्रण आता है, भरा गया। शेष कितना मिश्रण बचा? तो शेष जो मिश्रण बचा वो कितना बचेगा? चलिए अब जो क्वेश्चन था आपका 58, इसका <coughs> तो संतरे का जूस पहले क्या निकालना है आपको, संतरे का जूस। तो जो संतरा है, संतरे का जूस, संतरे का जो जूस है वो था आपका कितना, चौदह लीटर दो सौ अस्सी मिलीलीटर, दो सौ अस्सी मिलीलीटर आपका था। सेकंड यानी गाजर का जूस, किसका जूस, गाजर का जो जूस था वो आपका हो गया अट्ठारह लीटर, अट्ठारह लीटर आठ सौ तीस मिलीलीटर।
तो टोटल जो मिश्रण होगा, कुल मिश्रण, कुल मिश्रण है आपका चौदह लीटर दो सौ अस्सी मिलीलीटर। इसे ऐड कर दिया हमने अट्ठारह लीटर आठ सौ तीस मिलीलीटर। तो जैसे ही इसे ऐड करोगे ये आपका होगा जीरो। आ, इसे जोड़ना है आपको, जोड़ना है तो जोड़ने के बाद आठ और तीन ग्यारह आपका हो गया, फिर आपका आठ और दो दस और एक ग्यारह, पॉइंट आपका सेम एज it is आपका आ जाएगा। फिर आठ और चार बारह और एक तेरह आपका हो गया, दो और एक तीन, तो ये आपका आया तैंतीस पॉइंट एक सौ दस। तो इसमें यानी एक लीटर इक्वल कितना होता है, ये आपका हो गया एक, एक लीटर के बराबर आपका होता है एक हज़ार मिलीलीटर। कितने मिलीलीटर, एक हज़ार मिलीलीटर आपका हो गया। तो एक बोतल जो आपकी बोतल दी गई है, एक बोतल में जूस की मात्रा, जो जूस की क्वांटिटी है, मात्रा है, तो एक बोतल में जूस की मात्रा कितनी है, वो आपकी है डेढ़ लीटर, वन पॉइंट फाइव लीटर। अब पंद्रह बोतल, पंद्रह बोतल में जूस की मात्रा, तो जूस की मात्रा कितनी हो गई, यानी पंद्रह की मल्टीप्लाई हमने कर दी वन पॉइंट फाइव में, तो आंसर आपका आएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव लीटर। फिर जो शेष यानी जो बचा जूस, कितना जूस यानी जो जूस बचता है वो कितना बचेगा, तो शेष बचा जूस, तो जूस कौन तरह बचा, <coughs> शेष बचा जूस, तो ये आपका तैंतीस पॉइंट
ठीक है खामा खा पागल है तू। चांद को कहेगी चांद को दिए करते थे। अरे चल फिर खामा खा दिमाग ना खराब कर।
तैंतीस पॉइंट एक सौ दस,
कोई तेरा काम। मतलब
यह है बाईस पॉइंट पाँच, तो जीरो आपका हो जाएगा, ये आपका एक हो जाएगा, ग्यारह में से पाँच गए छः आपका बचेगा, फिर
अरे तो ढाई ट्रेली हुआ तेरा हुआ उनका हुआ जिन्होंने पैसे दिए।
ये पॉइंट होगा, फिर
पैसे रख लिए तेरे दो सौ रुपये इतने नहीं था।
दो में से दो गए जीरो, फिर एक, ये आपका बचेगा दस लीटर छः सौ दस मिलीलीटर। ऑप्शन फोर्थ आपका है ग्यारह लीटर एक सौ पाँच मिलीलीटर। ऑप्शन सेकंड ये आपका होया दस लीटर आपका हो गया, और एक सौ पाँच, एक सौ छः सौ दस ये आपका था दस लीटर छः सौ दस मिलीलीटर। ऑप्शन फर्स्ट ग्यारह लीटर एक सौ पाँच मिलीलीटर। ऑप्शन सेकंड नौ लीटर छः सौ दस मिलीलीटर। ऑप्शन थर्ड ग्यारह लीटर छः सौ पाँच मिलीलीटर। ऑप्शन फोर्थ दस लीटर छः सौ दस मिलीलीटर। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ दस लीटर छः सौ दस मिलीलीटर। क्वेश्चन फिफ्टी एट का ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन।
किसी पिज्जा का एक चौथाई भाग रेनू ने खा लिया, शेष पिज्जा को बारह बच्चों में बराबर बांट दिया गया। इनमें से प्रत्येक बच्चे को पिज्जा का कितना भाग मिला? तो प्रत्येक जो बच्चा है उसको पिज्जा का जो भाग मिला वो कितना मिलेगा? ये आपको दिया गया पिज्जा का, ये आपका क्या है पिज्जा का एक बटे चार, कितना एक बटे चार जो भाग है, एक बटे चार भाग रेनू ने खा लिया। किसने खा लिया? रेनू ने खा लिया। तो एक बटे जो चार भाग है वो किसने खाया? रेनू ने खा लिया। अब जो शेष बचा भाग है, तो शेष जो भाग बचा वो कितना बचा? तो शेष भाग बचा वो था आपका जो भाग बचा एक माइनस एक बटे चार, तो इक्वल कितना तीन बटे चार आपका हो जाएगा। तो तीन बटे चार को जो भाग बचा तीन बटे चार को बारह बराबर भागों में बांटा गया, बारह बराबर भाग में बांटने पर, तो बराबर भागों में बांटने पर तो एक भाग कितना होगा? एक भाग होगा आपका, एक भाग इज इक्वल टू तीन बटे चार गुना एक बटे बारह, ये आपका आ जाएगा, यानी जो आपका आएगा इसमें, चलिए तो ये आपका बचेगा, ये देखिए तीन चौक ये आपका कट जाएगा तीन से चार, यानी तीन चौक बारह आपका हो जाएगा। तो एक बटे चार चौक सोलह, तो एक बटे सोलह आपका आएगा। क्या है आपका? एक बटे सोलह आंसर आपका आएगा। ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया एक बटे सोलह, ऑप्शन सेकंड एक बटे बत्तीस, ऑप्शन थर्ड तीन बटे सोलह, ऑप्शन फोर्थ एक बटे आठ। तो राइट आंसर क्या आपका एक बटे सोलह। क्वेश्चन फिफ्टी नाइन का ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर होगा, एक बटे सोलह जो है आपका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है एक बटे सोलह इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटी आपका है,
मार के बूढ़ा को क्या दिया उसने बहुत
ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी अब आपका दिया गया क्वेश्चन सिक्सटी में आपसे पूछा गया है, इसका ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट था फिफ्टी नाइन का। सिक्सटी क्वेश्चन अब आपका स्टार्ट है। छः घंटों में सेकंडों की संख्या कितने दिनों में मिनटों की संख्या के बराबर है? तो ये आपको बताना है। ये आपको है छः, देखिए क्वेश्चन आपका था छः घंटों में, छः घंटों में सेकंडों की संख्या, छः घंटों में सेकंडों की संख्या, तो छः घंटों में सेकंडों की संख्या कितनी होगी? ये आपकी है छः गुना, यानी छः घंटे में आपसे सेकंडों की संख्या पूछी गई है, ये आपका होगा साठ, साठ गुना साठ,
ले ले।
सेकंड, यानी एक मिनट में साठ सेकंड आपकी होती है, तो ये आपका हो जाएगा इक्कीस हज़ार छः सौ सेकंड। इसके बाद एक दिन में क्या पूछा गया, कितने दिनों में मिनटों की संख्या के बराबर हो जाएगी। तो एक दिन में, एक दिन में मिनटों की संख्या, तो एक दिन में मिनट की संख्या आपको निकालनी है। एक दिन में कितनी मिनट की संख्या आपको निकालनी है, तो ये आपका हो जाएगा चौबीस। एक दिन में चौबीस घंटे आपके होते हैं तो गुना साठ सेकंड, तो ये आपका हो जाएगा एक चौदह सौ चालीस, आपका चौदह सौ चालीस मिनट आपका हो गया। फिर पंद्रह दिन में, पंद्रह दिन में यानी फिफ्टीन डे में निकाल रहे हैं हम, पंद्रह दिन में निकाल रहे हैं, तो पंद्रह दिनों में मिनट की संख्या या फिर मिनटों की संख्या, तो मिनट की जो संख्या होगी पंद्रह दिन में वो क्या होगी, वो आपकी है चौदह सौ चालीस की गुना हमने करी पंद्रह दिन में, तो पंद्रह दिन की ये आपकी आ गई इक्कीस हज़ार छः सौ, ये हो गई आपकी इक्कीस हज़ार छः सौ आपका हो गया। तो कितने ये आपके इक्कीस, देखिए छः घंटों में जो सेकंडों की संख्या थी ये आपकी थी इक्कीस हज़ार छः सौ सेकंड, तो पंद्रह दिन में ये आपकी बराबर हुई। तो इसमें ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया चार, ऑप्शन सेकंड दस, ऑप्शन थर्ड पंद्रह, ऑप्शन फोर्थ दो। तो राइट आंसर क्या आपका पंद्रह दिनों में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का ऑप्शन थर्ड पंद्रह जो होगा आपका सही उत्तर होगा, पंद्रह दिन में होगी। तो ऑप्शन थर्ड आपका राइट है, ऑप्शन नंबर थर्ड जो कि आपका पंद्रह है। चलिए अब हमने मैथ का सेक्शन आपने कर लिया, आपने देखा भी होगा ओल्ड पेपर से, यानी जो आपने पहले क्वेश्चन आपने कर लिया है, ओल्ड पेपर आपने कर लिया, उन्हीं से आपको बहुत से क्वेश्चन मिल रहे हैं, लेकिन जो संख्या है वो आपको चेंज मिली है, लेकिन जो लैंग्वेज आपके है क्वेश्चन की वो सेम ही आपको मिल रही है। तो आपने साठ के साठ क्वेश्चन आपने कर लिए, तीस से लेकर साठ तक, यानी इकतीस से साठ तक जो क्वेश्चन आपको करने थे मैथ का सेक्शन आपने कर लिया। अब नेक्स्ट जो आपका पार्ट स्टार्ट होगा पर्यावरण अध्ययन, जो कि आपका एनवायरनमेंट वाला पार्ट होता है, ये आपको एक सर आपको करवाएंगे।
चलिए तो बच्चों ईवीएस का सेक्शन देखते हैं। ईवीएस के सेक्शन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं। 61 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य कथन है? तो आ, कह रहा है हाथी गंदे पानी में खेलते हैं, यानी कि एक तरह से ये बिल्कुल सही बात है। अधिकांश हाथी इसमें दस घंटे सोते हैं, ठीक है। तीन महीने के हाथी दो किलोग्राम वजन का होता है, ये ठीक है, ये गलत हो जाएगा। और अधिकांश हाथी यानी कि सौ किलोग्राम के पत्ती खाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका तीन। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखते हैं। मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन कौन सा नहीं है? तो ये यानी कि सही सही कथन कौन सा है? तो ये पहला तो हो जाएगा नील हल्दी फूल रंग के इस्तेमाल किए जाते हैं। इन चित्रों का इस्तेमाल जानवर पेड़ और यानी कि ये दिखाया जाता है, ये हो जाएगा बिल्कुल। यह लोक चित्रण के पुराने तरीके, ये भी सही है, ये नहीं होगा, यानी कि मधुबनी राजस्थान की नहीं बिहार के, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका चार हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखते हैं। कोई पक्षी पेड़ की ऊंचाई पर डाल पर अपना घोंसला बनाता है, तो ये पक्षी कौन सा है? कौवा। और कौवे के घोंसले में कौन अंडा देता है? ये भी क्वेश्चन आपको पूछा गया, तो इसलिए ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखते हैं। पोचमपल्ली एक गाँव है, वह गाँव विशेष प्रकार के कपड़े की बुनाई करता है, ये के लिए प्रसिद्ध है और इसी पोचमपल्ली ही कहा जाता है। यह गांव आंध्र प्रदेश है, तो याद रखना आंध्र प्रदेश का गांव है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या कह रहा है तीन हो रहा है। रेगिस्तानी ओक के बारे में क्या कहा है भाई? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसके पेड़ जो होते हैं कि में पाइप डाल के पानी निकाला जा सकता है, गहराई तक पानी होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि ऑप्शन नंबर दो। चलिए कौन सा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी सिक्स, अबू धाबी के विषय में सही कथन कौन सा है? ये रेगिस्तानी ओक में है। चलिए अबू धाबी में पेट्रोल पानी सस्ता, बिल्कुल सही है। ये स्थानीय भाषा अरबी है, अरबी नहीं है यहाँ की भाषा, ठीक है। तो ये और रुपए की मुद्रा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं। कुछ जानवर रात में जागते हैं और ये जानवर हर चीज़ों को ब्लैक एंड वाइट देखते हैं, याद रखना ब्लैक एंड वाइट। इस तरह आपको या, भाई पेपर इस तरह याद करो कि आपको कोई ऑप्शन ही ना देखने पड़े, तो सीधे सीधे आप बता सको। चलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपकी ईवीएस की किताब में भी इस तरह ही दिए गए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखते हैं। सिक्सटी एट में क्या गया, चौबीस घंटे की जो घड़ी के रूप में आपको बताया गया, मतलब ए जो है ये चौबीस घंटे के, और इसमें कितने बारह डब्बे हैं, तो बारह मतलब बारह इंटू चौबीस यानी कि एक डब्बा दो के बराबर दिया गया। तो ये क्या कह रहा है, जो ए और दो है जानवर एक्स और वाई के बारे में बताया गया। तो पहला क्या कह रहा है, दो है तो इसमें टू इंटू टू, फिर ये क्या कहता है नौ है तो इसका मतलब है नौ इंटू दो यानी कि अट्ठारह, चार और अट्ठारह देख लो कहाँ पे है, और यानी कि ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा तीन। चलिए मृत सागर है, मृत सागर में आपको पता ही है ये क्या होता है, नमक की वजह से कोई भी आदमी नहीं डूबता, यानी कि ऑप्शन होगा ऐसे सागर जहाँ सभी महासागरों में इसके ज़्यादा नमक पाया जाता है तो उसे कहते हैं मृत सागर। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखते हैं, कक्षा सत्तर का कक्षा तीन के विद्यार्थियों के भोजन का पाठ पढ़ाते समय अंजलि भोजन के संबंधित आदतों सांस्कृतिक विविधता को विशेष ध्यान देने नीचे अधिक अवसरों में कौन सा, भाई उन्हें क्या कहेगा कि या तो उन्हें कहेगी अपना टिफिन खोल लो, या फिर आप उनको कह दोगे कि आपके घर में क्या क्या बनता है उसकी सूची बना लो, इस तरह की आदत कही तो इसमें कौन सा आंसर है इस तरह का। विभिन्न क्षेत्र और सांस्कृतिक विविधता को घरों में खाए जाने वाले भोजन मांग का प्रदर्शन करते हुए सहपाठियों की सूची का आदान प्रदान करने के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखते हैं, सॉरी सेवेंटी वन देखते हैं। कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को पर्यावरण चिंतन के बारे में पढ़ाते समय प्रति प्रदूषण पर आधारित बल देना चाहिए, वांछनीय उद्देश्य को प्राप्त करते हुए निम्न क्रियाकलाप में कौन सा सर्वाधिक प्रभावी होगा? तो इसका आंसर होगा विभिन्न विद्यार्थियों के विभिन्न प्रकार के प्रदूषण से संबंधित समूह प्रयोजन पर कार्य करने के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू देखते हैं। नेहा कक्षा पाँच की शिक्षक सॉरी ईवीएस के विषय में नीचे के मूल्यांकन, देखो एक तो हस्तप्रक हो जाएगा कल्याण यानी कि मूल्यांकन हो जाएगा हैंडमेड, और एक मौखिक परीक्षा यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दो। चलिए आगे चलते हैं। ईवीएस अच्छे गृह कार्य का मुख्य किस केंद्रित होता है? तो वो हो जाएगा विस्तृत अधिगम, यही हो जाएगा विस्तृत अधिगम के लिए चुनौती के वह उत्तर जनक, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देखते हैं। शालिनी कक्षा चार के विद्यार्थियों को विज्ञान केंद्र दिखाने विज्ञान केंद्र दिखाने के लिए लेके जाती है क्षेत्र में। भाई इसका जो अप्रोप्रिएट आंसर है अप्रसंगत मचा है, तो ये हो जाएगा इसका पूरे दिन का सामान लेके बोझा ढोकर लेके आना, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आंसर। क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर देखते हैं। प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस की पाठ्य पुस्तक में होना चाहिए, यानी कि उसमें क्या होना चाहिए, यानी कि आपको एक चीज़ वर्ड दिख रहा होगा यहाँ, अवसर प्रदान करने वाली बात, तो यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं। सेवेंटी सिक्स देखते हैं। प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्य पुस्तक में कविता एवं कहानी शामिल की करने का क्या उद्देश्य होता है? विषय अधिगम को आमोदन प्रमोदन प्रदान करना, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन देखते हैं। सेवेंटी सेवन क्या है? चार भावी शिक्षक से कक्षा पाँच के विद्यार्थियों के लिए मूल विषय यात्रा का प्रस्तुतिकरण करने के लिए कहा गया है। प्रत्येक विद्यार्थी प्रत्येक ने निम्नलिखित में से नीतियों में से किस एक पर मुख्य रूप से केंद्रित किया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर विद्यार्थियों की यात्रा उपयोग के लिए विभिन्न साधनों अनुभवों को, यानी ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट देखते हैं। कक्षा पाँच ईवीएस के पाठ्य पुस्तक में किस पाठ में सोची गए और चर्चा में भाग लिए गए नीचे कथन हुए। यदि आपके गांव अथवा गांव के एक सप्ताह पर पेट्रोल और डीजल ना हो तो आप क्या करोगे? भाई सोचने यानी कल्पनाशील बनाने की कोशिश करिए, तो इसका आंसर हो जाएगा वास्तविक जीवन के चिंतनों के लिए समझने के लिए कल्पना की सोचने की बात करी तो कल्पनाशील की बात कर दी, कल्पना की बात आ गई, यानी कि ऑप्शन नंबर सेवेंटी नाइन देखते हैं। सेवेंटी नाइन ईवीएस की पढ़ाई गई कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक के सबसे अच्छे उपयोग किससे किया जाता है? तो भाई तो इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों को सीखने के लिए जिज्ञासा उत्पन्न करना, यानी कि जिज्ञासा उत्पन्न कर रहा है, तो ये हो जाएगा आपका टैग वर्ड, तो यानी कि आंसर भी यही होगा। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अस्सी देखते हैं। प्राथमिक स्तर की ईवीएस की पढ़ाई का मुख्य प्रमुख उद्देश्य क्या है? भाई प्रमुख उद्देश्य है कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय के बाहरी जीवन से संबंधित करना, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं। प्राथमिक स्तर के वृक्षों के संरक्षण के लिए संकल्पना के बारे में विद्यार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए नीचे दिए कौन सा कथन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों के ल-, को लकड़ी के लट्ठे का भंडारण दिखाना, यानी कि ऑप्शन नंबर ये, यानी कि नहीं पूछा है तो ये हो जाएगा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। भंडारण दिखाने से कुछ नहीं होगा, उन्हें पूरे तरह से जागरूक करना है। क्वेश्चन नंबर 82 देखते हैं। कक्षा ईवीएस की कक्षा में जल का पाठ पढ़ाते समय अंजलि ने अपनी कक्षा में जल के विभिन्न स्रोतों को और जल के संरक्षण करने के लिए व्यक्तिगत क्रियाओं को रोल प्ले आयोजित करने के लिए कहा। तो क्या करें, अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थियों को सक्रिय भागीदारी दिलवा रहा है, यानी कि सक्रिय भागीदारी का लाने का ये हो गया टैग वर्ड। और याद रखना टैग वर्ड लिखते चल जाओ जो भी टैग वर्ड बताया। चलिए आगे चलते हैं, 83 देखते हैं। प्राथमिक स्तर की ईवीएस की पाठ्यचर्या को शुद्ध विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की संकल्पनाओं को शामिल करके विकसित किया गया है। ऐसे करके मुख्यतः क्या उद्देश्य है? तो ये हो जाएगा शिक्षार्थियों को पर्यावरण को संपूर्ण ढंग से देखने की योग्यता, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं। ईवीएस कक्षा में सामाजिक असमानताओं पर अधिक बल देने के लिए निम्नलिखित में कौन से अधिक प्रभावी अधिगम अनुभव होंगे? तो इसका हो जाएगा विद्यार्थियों से समूह परियोजना पर भर भार अपने ऊपर देना, यानी कि एक तरह से ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 85 देखते हैं। पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते हुए मैं छात्र ने कहा कि मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है, तो जब हमारे सांप खाने की इच्छा होती है तो हम पास के ही होटल में जाकर लिंग हू फोन खा लेते हैं। तो ये क्या बात हो जाएगी, हांगकांग की बात कर रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। और ये पूछा गया क्वेश्चन है में से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 86 देखते हैं। ब्रेल लिपि के बारे में चर्चा की है, तो ब्रेल लिपि के बारे में आपको पता है उभरे हुए कागज़ से होती है, और ये क्वेश्चन 16 मतलब सितंबर में पूछा गया। तो ब्रेल लिपि मोटे कागज़ पर उभरी हुई होती है, बिल्कुल सही बात है। लिपि में 8 अक्षर नहीं 6 अक्षर होते हैं, ये ध्यान रखना। और बिंदु की पंक्ति के निकली औजार से बनाई जाती है इसका, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर है जिन जानवरों को बाहरी कान और शरीर पर बाल होते हैं वो बच्चे देते हैं, जिन जानवरों के बाहरी कान में शरीर पर बाल नहीं होते वो अंडे देते हैं, जिन जानवरों के बाहरी कान में शरीर पर बाल नहीं होते वो बच्चे देते हैं। तो यानी कि पहला और दूसरा हो जाएगा इसका सही ऑप्शन नंबर ए और बी। चलिए आगे चलते हैं। मधुमक्खी पालन के समय भाई अक्टूबर से आपको पता ही है, अक्टूबर से दिसंबर है, तो अक्टूबर दिसंबर का ही दिख रहा है क्या, ये हो जाएगा आपका आंसर ऑप्शन नंबर। लीची के फल होते हैं, बिल्कुल कहा था मैंने, पालन के लिए भंडारण का शायद आवश्यक है मधुमक्खी पालन के।
ठीक, हाँ ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 89 देखते हैं, किसी छात्र ने अहमदाबाद और नागरकोइल, भाई इसका हमें पता नहीं आज तक कि ये नागरकोइल क्या है और किस तरह से क्यों CTET वाले सिर्फ हाँ सिर्फ यहीं के दिल्ली आगरा भी तो दे सकते हैं, दिल्ली जम्मू कश्मीर दे सकते हैं, हमें तो अहमदाबाद से समझ में नहीं आता है आज तक अहमदाबाद ही क्यों देते हैं, अहमदाबाद गांधीनगर। चलिए आगे चलते हैं, हमें क्या कह रहा है, उपयुक्त जानकारी के आधार पर दिए गए निष्कर्ष को निकालिए। तो क्या है, अहमदाबाद में नागरकोइल की दूरी इतनी है, इस दूरी को रेलगाड़ी ने चा-, चालीस घंटे पचपन मिनट में तय किया, दूरी को रेलगाड़ी ने इतने मिनट में तय किया, रेलगाड़ी को अस्सी घंटे किलोमीटर से। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी यानी कि तीन। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखते हैं, नीचे दिए गए कौन से जानवर की आ, एक आरक्षित रेल टिकट से प्राप्त, सॉरी जानकारी, जानवर बोला मैं जा, देखो इस तरह का जो क्वेश्चन आता है ऊपर जो ये क्वेश्चन चल रहे हैं दिमाग यहीं घूम जाता है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नब्बे देखते हैं, नीचे देखिए कोई सी जानकारी एक आरक्षित ट्रेन टिकट के प्रति टिकट के कर, बुक कराते समय तारीख का समय यात्रा शुरू और तारीख के समय होते हैं, डिब्बे का नंबर, बर्थ का नंबर और ये होता है, यात्रा कराने वाले का नाम और आयु लिंग होता है, ट्रेन का नंबर और नाम व स्टेशन कहाँ से पकड़ी गई और अंतिम होता है अंतिम स्टेशन पर पहुँचने की तारीख का समय, ये नहीं होता, ये तो होता ही नहीं है, तो यानी कि ए बी और डी हो जाएगा या नहीं। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपके ईवीएस के क्वेश्चन। इसके बाद के सेक्शन का रितु मैडम कराएगी। और आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। Thank you.
चलिए अब हम नेक्स्ट जो आपका पार्ट है, ये आपका भाषा यानी लैंग्वेज वाला पार्ट आपका आएगा, भाषा हिंदी। अभी आपने इन्वायरमेंट वाला पार्ट किया है, अब आपका जो नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट होगा हिंदी यानी लैंग्वेज आपकी स्टार्ट होगी, जो कि फर्स्ट लैंग्वेज आपकी है हिंदी। तो पहली जो आपकी लैंग्वेज है, फर्स्ट लैंग्वेज जो आपकी हिंदी होती है, हम हिंदी के क्वेश्चन अब हम करेंगे। तो सबसे पहले आपको गद्यांश इसमें दिया गया है, तीस तीस क्वेश्चन आपके आते हैं। आपको जो ओल्ड पेपर आपने बहुत सारे आपने कर लिए, अब आप जो ओल्ड पेपर कर रहे हैं ये आपका फरवरी का 2014 का आपका ओल्ड पेपर है। इससे पहले जो भी आपने पेपर किया, अगर आपने सही से पेपर किया होगा तो आपको पता चले ओल्ड पेपर से आपके जो क्वेश्चन है वो रिपीट आपको मिल रहे हैं। तो तभी आपको बोला जा रहा है कि आप ओल्ड पेपर आप अच्छे से कर लीजिए। ओल्ड पेपर अगर आपने अच्छे से कर लिया तो आपका जो प-, प-, पेपर है वो आप क्लियर कर लोगे, पास आप कर रहोगे, यानी पास आउट आप हो जाओगे। तो पास करना है आपको, जो CTET में अच्छे नंबर लाने हैं, यानी मेहनत आपको करनी है। सबसे पहले आपका जो क्राइटेरिया होना चाहिए वो ओल्ड पेपर का होना चाहिए कि ओल्ड पेपर आपको पहले अच्छे से आपको तैयार करना है। यानी अगर आपके ओल्ड पेपर यानी 150 आपके क्वेश्चन होते हैं, 150 में से अगर आपके 140 क्वेश्चन आपके प्लस है, में क्या आपके करेक्ट आपके हो रहे हैं, अगर आप पेपर सोल्व कर रहे हो तभी, या अगर आपके 140 आपके यहाँ पर आ रहे हैं तब जाकर आपके वहाँ नब्बे नंबर आपके आएंगे। तो 140 जब तक आप प्लस आउट नहीं करोगे, यानी 140 प्लस में आपके क्वेश्चन सही नहीं होंगे, तब तक आपके 90 मार्क्स आपके CTET में नहीं आ पाएंगे। तो सबसे पहले आपको ओल्ड पेपर अच्छे से आपको तैयार करने हैं। जब आपके ओल्ड पेपर तैयार हो जाएंगे अच्छे से, तभी आप इसे पास कर पाओगे। तो चलिए अब हम क्वेश्चन अपने स्टार्ट करते हैं। पहला आपका गद्यांश आपको दिया गया। चलिए गद्यांश अब हम पढ़ते हैं। पहले जो गद्यांश आपका है, निर्देश है आपका प्रश्न संख्या इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर सबसे उचित विकल्प का चयन कीजिए। यह आपका है शिक्षा की बैंकिंग अवधारणा, बैंकिंग कॉन्सेप्ट में ज्ञान एक उपहार होता है जो स्वयं को ज्ञानवान समझने वालों के द्वारा उनको दिया जाता है, जिन्हें वे नितांत अज्ञानी मानते। दूसरों को परम अज्ञानी बताना उत्पीड़न की विचारधारा की विशेषता है। वह शिक्षा और ज्ञान को जिज्ञासा की प्रक्रिया नहीं मानती। शिक्षक अपने छात्रों के समक्ष स्वयं को एक आवश्यक विलोम के रूप में प्रस्तुत करता है। उन्हें परम अज्ञानी मानकर वह अपने अस्तित्व का औचित्य सिद्ध करता है। छात्र हेगेलीय द्वंद्ववाद में वर्णित दासों की भांति अलगाव के शिकार होने के कारण अपने अज्ञान को शिक्षक के अस्तित्व को औचित्य सिद्ध करने वाला समझते हैं, लेकिन इस फर्क के साथ कि दास तो उन अपनी वास्तविकता को जान लेता है कि मालिक का अस्तित्व उसके अस्तित्व पर निर्भर है, लेकिन ये छात्र अपनी इस वास्तविकता को कभी नहीं जान पाते कि वे भी शिक्षक को शिक्षित करते हैं। आगे अब आपको दिया गया क्वेश्चन, अब आपका स्टार्ट है। क्वेश्चन नंबर 91 है। क्वेश्चन नंबर 91 अब आपका है, शिक्षा की बैंकिंग अवधारणा शिक्षा को किस रूप में प्रस्तुत करती है? ऑप्शन फर्स्ट, शिक्षा की प्रक्रिया में केवल परम अज्ञानी शामिल होते हैं। ऑप्शन सेकंड, शिक्षा ज्ञान के लेन देन की प्रक्रिया है। ऑप्शन थर्ड, शिक्षा में केवल छात्र शिक्षकों को शिक्षित करते हैं। ऑप्शन फोर्थ, शिक्षा में उपहारों का लेन देन होता है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट है। शिक्षा ज्ञान के लेन देन की प्रक्रिया है। जो शिक्षा एजुकेशन है वो क्या लेन देन की प्रक्रिया है। नेक्स्ट यानी ज्ञान, जो शिक्षा होती है वो किसकी ज्ञान, जो कि आपके नॉलेज है, यानी अगर आपको कुछ नॉलेज है तो आपको वो नॉलेज बांटनी चाहिए और किसी और के पास जो नॉलेज है आपको वो नॉलेज चाहिए, यानी जो नॉलेज है, नॉलेज का क्या आदान प्रदान, यानी नॉलेज क्या होती है बांटने से आपकी बढ़ती है। तो लेन देन की शिक्षा जो है आपकी लेन देन की एक प्रक्रिया है, आपका एक प्रोसेस होता है। तो क्वेश्चन 91, कुछ आप दूसरों से सीखते हो, कुछ दूसरों को आप सिखाते हैं, तो ये क्या होती है आपकी जो नॉलेज है, नॉलेज का क्या आपका लेन देन आपका हो रहा है, तो ये प्रोसेस आपका चल रहा है। तो जो एजुकेशन आपकी आई हो लेन देन की एक प्रोसेस है, लेन देन का एक प्रक्रिया आपकी होती है। तो ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, गद्यांश के अनुसार छात्र अपनी किस वास्तविकता को नहीं जान पाते। जो गद्यांश आपको दिया गया तो उसके अकॉर्डिंग जो छात्र होता है, जो स्टूडेंट आपका है, वो कौन सी वास्तविकता यानी रियलिटी को नहीं जान पाता। ऑप्शन फर्स्ट, शिक्षक ज्ञानवान है। ऑप्शन सेकंड, शिक्षा में ज्ञान ही सर्वोपरि है। ऑप्शन थर्ड, शिक्षक पूर्णतः शिक्षित नहीं है। ऑप्शन फोर्थ, वे अज्ञानी है। तो जो गद्यांश आपने पढ़ा उसके अकॉर्डिंग जो स्टूडेंट होता है, जो छात्र है, वो कौन सी रियलिटी को नहीं जान पाता, यानी अपनी कौन सी वो रियलिटी है जो वो नहीं जान पाता। वो क्या है आपकी, जो शिक्षक आपके होते हैं वो पूर्णतः क्या होते हैं, शिक्षित नहीं है, यानी शिक्षक जो होता है वो पूर्णतः शिक्षित नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 92 का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है, पूर्णतः शिक्षक शिक्षित नहीं है। तो ऑप्शन थर्ड आपका राइट है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 93 क्वेश्चन दिया गया आपका, इस गद्यांश के अनुसार शिक्षा की प्रक्रिया संपन्न होने के लिए अनिवार्य शर्त है। ऑप्शन फर्स्ट, शिक्षक की उपस्थिति। ऑप्शन सेकंड, शिक्षक का परम ज्ञानवान होना। ऑप्शन थर्ड, छात्र का परम अज्ञानी होना। ऑप्शन फोर्थ, छात्रों का सीखने के लिए उत्सुक होना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट है, शिक्षक की उपस्थिति, यानी शिक्षक जो आपका टीचर है उसकी प्रेजेंस, टीचर की प्रेजेंस यानी उपस्थिति, प्रेजेंस को क्या बोला जाता है, उपस्थिति आपकी बोली जाती है। तो क्वेश्चन 93 का ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 94, गद्यांश के अनुसार उत्पीड़न की विचारधारा की विशेषता है। चलिए अब आपके जो गद्यांश क्वेश्चन था आपका 94, गद्यांश के अनुसार उत्पीड़न की विचारधारा की विशेषता क्या है। अब आपके ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका है, ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया शिक्षा ज्ञान का उपहार है। जो शिक्षा है आपकी एजुकेशन है वो नॉलेज का क्या है आपका गिफ्ट है, उपहार आपका है। ऑप्शन सेकंड, शिक्षक श्रेष्ठ है और छात्रहीन है। ऑप्शन सेकंड, आदर्श शिक्षक सदैव उत्पीड़क होता है। ऑप्शन फोर्थ, परम अज्ञानियों का शोषण अनिवार्य है। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट है। जो शिक्षक आपका है वो क्या है, श्रेष्ठ आपका है और छात्रहीन है। तो क्वेश्चन 94 का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, गद्यांश में डैश पर करारा व्यंग्य किया गया है। ऑप्शन फर्स्ट, ज्ञानवान व्यक्तियों। ऑप्शन सेकंड, उत्पीड़ितों की दशा। ऑप्शन थर्ड, शिक्षितों की दशा। ऑप्शन फोर्थ, शिक्षक और छात्र के मध्य संबंध। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट है, शिक्षक और छात्र के मध्य संबंध, यानी जो टीचर और स्टूडेंट के बीच में क्या होना चाहिए, टीचर आपका हो गया और स्टूडेंट, जो टीचर होता है स्टूडेंट आपका होता है, यानी छात्र और जो स्टूडेंट, छात्र और शिक्षक जो होता है उनके मध्य क्या रिलेशन यानी मध्य आपका एक संबंध होता है, जो रिलेशन क्रिएट होता है, रिलेशन आपका क्रिएट होता है। तो क्या होता है रिलेशन जो आपका है, संबंध जो आपका क्रिएट होता है किस किस के बीच में, रिलेशन जो होता है आपका टीचर और स्टूडेंट के बीच में। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, जिज्ञासा शब्द से बनने वाला विशेषण है। तो जिज्ञासा जो शब्द है उससे जो बनने वाला जो विशेषण है वो क्या है? ऑप्शन फर्स्ट जिज्ञासी, ऑप्शन सेकंड जिज्ञासा वाला, ऑप्शन थर्ड जिज्ञासु, ऑप्शन फोर्थ जिज्ञासाशील। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? जिज्ञासु। क्वेश्चन नंबर 96 का ऑप्शन थर्ड जिज्ञासु आपका राइट आंसर है। 96 का ऑप्शन थर्ड जो जिज्ञासु है ये क्या आपका विशेषण आप यानी जो जिज्ञासा है उसका जो विशेषण बनेगा वो जिज्ञासु आपका बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 97, किस शब्द में दो प्रत्ययों का प्रयोग हुआ है? तो आपको ये चार ऑप्शन आपको मिले हैं, इसमें से आपको चुनना है वो कौन सा वर्ड है, वो कौन सा ऑप्शन है जिसमें दो प्रत्यय आपके यूज किए गए, दो प्रत्यय आपके यूज किए गए, प्रयोग हुआ है। दो प्रत्यय क्या होता है, यानी प्रत्यय आपका होता है जो बाद में आपका जुड़ता है, यानी उपसर्ग जो होता है आपका पहले आपका वर्ड में जुड़ा होता है, शब्दों में जुड़ा होता है, लेकिन जो प्रत्यय आपका होता है वो बाद में यूज आपका किया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट आपका है वास्तविकता, ऑप्शन सेकंड ज्ञानवान, ऑप्शन थर्ड विशेषता, ऑप्शन फोर्थ विचारधारा। तो राइट आंसर क्या आपका? वास्तविकता। तो दो प्रत्यय आपके इसमें जुड़ा है, एक और ता, तो एक और ता, इसमें जो प्रत्यय आपका जुड़ा है एक आपका इक है और एक आपका ता, यानी दो प्रत्यय आपके जुड़े हुए हैं कौन से शब्द में? वास्तविकता में। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, <coughs> सॉरी क्वेश्चन अब आपका दिया गया प्रस्तुत गद्यांश में नितांत शब्द का अर्थ है। जो नितांत आपको दिया गया इस शब्द का अर्थ क्या है? ऑप्शन फर्स्ट केवल, ऑप्शन सेकंड एकांत, ऑप्शन थर्ड बहुत, ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल। तो राइट आंसर क्या आपका? बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 98 का ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल जो होगा आपका राइट आंसर होता है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, डैश उन्हें परम अज्ञानी मानकर वह अपने अस्तित्व का औचित्य सिद्ध करता है। रेखांकित शब्द की जगह किस शब्द का प्रयोग किया जा सकता है? ऑप्शन फर्स्ट प्रमाणित, ऑप्शन सेकंड प्रतिफलित, ऑप्शन थर्ड अंतर्निहित, ऑप्शन फोर्थ प्रतिस्थापना। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट प्रमाणित। क्वेश्चन 99 का ऑप्शन फर्स्ट प्रमाणित जो आपका राइट उत्तर है। नेक्स्ट अब आपका स्टार्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपको दिया गया निर्देश आपका है प्रश्न संख्या 100 से 114 तक निम्नलिखित प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़कर उचित विकल्प आपको चुनने हैं। क्वेश्चन नंबर 100 आपका है कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से बच्चे। ऑप्शन फर्स्ट केवल मूल्यों को अर्जन करते हैं, ऑप्शन सेकंड केवल अपनी तर्क शक्ति का विकास करते हैं, ऑप्शन थर्ड अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं, ऑप्शन फोर्थ केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर थर्ड अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं। क्वेश्चन सौ का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सिखाने का सर्वोपरि उद्देश्य है। ऑप्शन फर्स्ट मुहावरे लोकोक्तियों का ज्ञान प्राप्त करना। ऑप्शन सेकंड कहानी कविताओं को दोहराने की कुशलता का विकास करना। ऑप्शन थर्ड तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना। ऑप्शन फोर्थ अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट है, अपनी बात को दूसरों के समक्ष क्या करना, यानी दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की जो कुशलता है उसका विकास को क्या करना, कुशलता का विकास करना, डेवलप करना। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ दो। क्वेश्चन दिया गया आपका लिखना। लिखना क्या है? ऑप्शन ए फर्स्ट आपका एक बेहद जटिल प्रक्रिया है। ऑप्शन सेकंड एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त किया जाना है। ऑप्शन थर्ड एक तरह की बातचीत है। ऑप्शन फोर्थ एक अत्यंत यांत्रिक प्रक्रिया है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड एक तरह की क्या है, बातचीत आपकी वार्तालाप आपकी होगी। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ दो का यानी लिखना एक तरह की आपकी बातचीत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, कक्षा एक के बच्चे अपने डैश एवं डैश से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभवों को लेकर ही विद्यालय आते हैं। ऑप्शन फर्स्ट घर पड़ोसी, घर परिवार पड़ोसी। ऑप्शन सेकंड घर परिवार परिवेश। ऑप्शन थर्ड घर परिवार दोस्तों। ऑप्शन फोर्थ घर परिवार टीवी। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड घर परिवार परिवेश। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है घर परिवार परिवेश। क्वेश्चन एक सौ तीन का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चार, कक्षा एक और दो के शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ डैश से और किसी डैश के लिए हो। तो अब आपके ऑप्शन आपके दिए गए हैं। ऑप्शन फर्स्ट अर्थ उद्देश्य, ऑप्शन सेकंड अक्षर ज्ञान मनोरंजन, ऑप्शन थर्ड शब्द पहचान मूल्यांकन, ऑप्शन फोर्थ अक्षर ज्ञान उद्देश्य। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन फर्स्ट अर्थ उद्देश्य। क्वेश्चन एक सौ चार का ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर होगा मीनिंग और मोटिव मोटिवेशन। तो उद्देश्य आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number one zero five. Question number एक सौ पाँच है आपका, इनमें से कौन सा प्राथमिक स्तर हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। ऑप्शन फर्स्ट, संदर्भ के अनुसार लगाकर पढ़ने का प्रयास करना। ऑप्शन सेकंड, चित्रकारी को स्वयं की अभिव्यक्ति का माध्यम बनाना। ऑप्शन थर्ड, बच्चों की भाषा और स्कूल की भाषा में संबंध बनाते हुए उसे विस्तार देना। ऑप्शन फोर, सुनी गई बातों को ज्यों का त्यों दोहराना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ राइट है, सुनी गई बातों का ज्यों का त्यों दोहराना, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, भाषा कौशलों के संबंध में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन फर्स्ट, भाषा के कौशल अंत संबंधित होते हैं। ऑप्शन सेकंड, भाषा के सभी कौशलों को नए सिरे से सिखाने की आवश्यकता होती है। ऑप्शन थर्ड, भाषा कौशल एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। ऑप्शन फोर्थ, भाषा के चारों कौशल एक क्रम से सीखे जाते हैं। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, भाषा के कौशल अंत संबंधित होते हैं। तो भाषा के जो कौशल होंगे वो कैसे होते हैं? अंत संबंधित आपके होते हैं। तो क्वेश्चन इसमें क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था <coughs> भाषा जो कौशल है उसके जो संबंध में, उसके रिलेशन में कौन सा जो स्टेटमेंट होगा, क्या जो स्टेटमेंट आपका दिया गया है सही आपका दिया गया, करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है? तो करेक्ट स्टेटमेंट आपका ऑप्शन फर्स्ट में मिला, भाषा के कौशल अंत संबंधित आपके होते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ सात, भाषा डैश और डैश का एक उत्तम साधन है। ऑप्शन फर्स्ट, सुनने बोलने सोचने। ऑप्शन सेकंड, पढ़ने लिखने संप्रेषण। ऑप्शन थर्ड, सोचने महसूस करने चीज़ों से जुड़ने। ऑप्शन फोर्थ, पढ़ने लिखने समझने। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर सेकंड, पढ़ने लिखने संप्रेषण। क्वेश्चन एक सौ सात का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, भाषा सीखने का व्यवहारवादी दृष्टिकोण डैश पर बल देता है। तो किस पर बल देगा? जो बल देगा ये ऑप्शन फर्स्ट आपका अनुकरण, ऑप्शन सेकंड रचनात्मकता, ऑप्शन थर्ड भाषा प्रयोग, ऑप्शन फोर्थ अभिव्यक्ति। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट अनुकरण। क्वेश्चन एक सौ आठ का ऑप्शन फर्स्ट अनुकरण जो होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, नासिरा पढ़ते समय अनेक बार अटकती है, उसे पढ़ने में कठिनाई होती है, इसकी समस्या मुख्यतः डैश संबंधित है। ऑप्शन फर्स्ट पठन अरुचि, ऑप्शन सेकंड बुद्धि लब्धि, option third dyslexia, option fourth dysgraphia. तो राइट आंसर क्या आपका? Option number third dyslexia. Question एक सौ नौ का ऑप्शन नंबर थर्ड जो आपका डिसलेक्सिया इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन था आपका एक सौ नौ, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, क्वेश्चन दिया गया 110, वाइगोत्स्की के विचारों पर आधारित कक्षा में डैश पर सबसे अधिक बल दिया जाता है। तो किस पर बल दिया गया है? ऑप्शन फर्स्ट कविता दोहराना, ऑप्शन सेकंड कहानी सुनने, ऑप्शन थर्ड कार्य पत्र को, ऑप्शन फोर्थ परस्पर अंतःक्रिया। तो राइट आंसर क्या आपका? परस्पर अंतःक्रिया। क्वेश्चन नंबर 110 का ऑप्शन फोर्थ परस्पर अंतःक्रिया इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 111, हमारी कक्षाओं में बच्चे भिन्न भिन्न भाषिक पृष्ठभूमि से आते हैं, अतः ऑप्शन फर्स्ट उनकी भाषाओं को भी कक्षा में सम्मान देना अनिवार्य है। ऑप्शन सेकंड उनकी भाषाओं को सीखना सभी शिक्षार्थियों के लिए अनिवार्य है। ऑप्शन थर्ड भाषा की पाठ्यपुस्तक में उनकी सभी भाषाओं के शब्द वाक्य होना अनिवार्य है। ऑप्शन फोर्थ उनकी सभी भाषाओं की जानकारी शिक्षक के लिए अनिवार्य है। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट है, उनकी भाषाओं को भी कक्षा में सम्मान देना अनिवार्य है। तो क्वेश्चन नंबर 111 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 112, इनमें से प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका है। तो भाषा आकलन का जो प्राइमरी लेवल आपका है, प्राथमिक स्तर में जो प्राइमरी लेवल आपका है, तो उसमें जो भाषा आपकी जो लैंग्वेज है तो उसका जो आकलन किया जाता है उसका सबसे जो उचित तरीका है, सबसे उचित तरीका क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट किसी पाठ की 5 पंक्तियाँ पढ़वाना, ऑप्शन सेकंड बच्चों को चित्रण चित्र वर्णन और प्रश्न पूछने के अवसर देना, ऑप्शन थर्ड बच्चों से पत्र लिखवाना। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर्थ बच्चों से प्रश्नों के उत्तर लिखवाना। तो राइट आंसर यानी आकलन का जो सही उत्तर होगा वो क्या है आपका? बच्चों को चित्र वर्णन और प्रश्न पूछने के अवसर देना। तो क्वेश्चन नंबर 112 का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर जो सेकंड आपको दिया गया है ये क्या है आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 112 का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, कौन सा प्रश्न बच्चों की भाषा क्षमता का सही आकलन करेगा? तो वो कौन सा क्वेश्चन आपका है जो बच्चे हैं, चाहे स्टूडेंट आपके है, क्या है बच्चे हैं, चाइल्ड है, तो उसकी जो भाषा क्षमता है, भाषा की जो क्षमता है उसका जो सही आकलन करेगा वो कौन सा क्वेश्चन करेगा? ऑप्शन फर्स्ट लड़की ने किसके दाम नहीं बताए, ऑप्शन सेकंड लड़की टोकरी में क्या बेच रही थी, ऑप्शन थर्ड यदि तुम आम बेचोगे तो उसके कितने दाम लोगे और क्यों, ऑप्शन फोर्थ आजकल आम का दाम कितना है। तो राइट आंसर क्या आपका? यदि तुम आम बेचोगे, क्या बेचोगे? आम, जो मैंगो आपका होता है, आम बेचोगे तो उसके कितने दाम लोगे और क्यों? तो दाम जो लोगे आम बेचते टाइम क्यों लोगे?
तो ये आपका सही आंसर है, यानी आकलन का आपका सही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 113 का ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 114, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के लिए बाल साहित्य के चयन का मुख्य आधार क्या होना चाहिए? तो मुख्य आधार, जो मुख्य आधार है, मेन जो बेस आपका यानी मुख्य आधार आपसे पूछा गया है, मेन बेस क्या होगा, यानी बेस जो आपका है वो क्या होगा। ऑप्शन फर्स्ट छोटी रचनाएं, ऑप्शन सेकंड रोचक विषय वस्तु, ऑप्शन थर्ड रंगीन चित्र, ऑप्शन फोर्थ सरल जानकारी। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर सेकंड रोचक विषय वस्तु। क्वेश्चन 114 का ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर है, रोचक विषय वस्तु। नेक्स्ट अब आपका दिया गया निर्देश आपके है, प्रश्न पत्र जो संख्या आपको दी गई 115 से लेकर 120 तक, नीचे दिए गए काव्य पंक्तियों को पढ़कर सबसे उचित विकल्प ज्ञात कीजिए। तो जो आपको काव्य पंक्ति आपको दी गई या काव्यांश आपको दी गया है, तो इसी से आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो क्वेश्चन था आपका 115 से लेकर 120 तक जो क्वेश्चन है आपको पहले आपको काव्य पंक्ति आपको अच्छे से पढ़ने है, उसी से आपके आगे के क्वेश्चन के आंसर निकलेंगे। तो अब आपको दी गई है जो पंक्ति आपकी स्टार्ट होती है, नहीं झुका करते जो दुनिया से करने को समझौता, ऊंचे से ऊंचे सपनों को देते रहते जो न्योता, दूर देखती जिनकी पैनी आँख भविष्यता का तमचीर, मैं हूँ उनके साथ खड़ी जो सीधी रखती अपनी रीढ़। तो क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 115 आपका है, कविता की पंक्तियों के अनुसार जो पंक्ति आपने पढ़ी पोयम की, कविता की जो लाइनें पढ़ी, पंक्ति आपने पढ़ी, तो उसके अकॉर्डिंग कविता किसके पक्ष में खड़ी है? तो कविता जो आपकी है, पोयम जो है वो किसके पक्ष में खड़ी है? ऑप्शन फर्स्ट जो स्वाभिमानी, साहसी और निर्भीक है। ऑप्शन सेकंड जो केवल सपनों में खोए हुए रहते हैं। ऑप्शन थर्ड जो उजाला फैलाते हैं। ऑप्शन फोर्थ जो समझौता करके शांति फैलाते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो स्वाभिमानी, जो आपके स्वाभिमानी है, साहसी और निर्भीक है। तो स्वाभिमानी, साहसी और निर्भीक है, उन्हीं के पक्ष में जो पोयम है आपकी वो खड़ी है। तो पोयम जो है आपकी किसके पक्ष में खड़ी है? जो स्वाभिमानी है, साहसी है और निर्भीक है। तो क्वेश्चन 115 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116, व्यक्ति की दृष्टि कैसी होनी चाहिए? जो व्यक्ति है, जो पर्सन होता है, उसकी जो दृष्टि है वो कैसी होनी चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट अंधकार को चीरने वाली, ऑप्शन सेकंड दूर की चीज़ों को साफ साफ देखने वाली, ऑप्शन थर्ड दूरदर्शिता से लैस, ऑप्शन फोर्थ भविष्य का अंधेरा दूर करने वाली। तो राइट आंसर क्या होगा? तो जो पर्सन है, जो व्यक्ति है, उसकी तो दृष्टि होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए? वो होनी चाहिए दूरदर्शिता से लैस। क्वेश्चन 116 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 117, क्वेश्चन था आपका 117, ऊंचे से ऊंचे सपनों को नियमन, ऊंचे से ऊंचे जो सपने हैं उसको निमंत्रण देने का भाव है, यानी इमोशन जो है आपका ऑप्शन फर्स्ट ऊंचे सपनों को आमंत्रित करना, इनविटेशन देना। नेक्स्ट ऑप्शन सेकंड है आपका उच्च कोटि के स्वप्न देखना और उन्हें साकार करने का प्रयास करना। ऑप्शन थर्ड स्वप्नशील रहना। ऑप्शन फोर्थ सपनों को आमंत्रित करना। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन सेकंड उच्च कोटि के सपने देखना और उन्हें क्या साकार करने का प्रयास करना, ट्राई करना यानी कोशिश करते रहना। यानी अगर आपने ऊंचे सपने आपने देखे हैं तो उन सपनों को पूरा करने के लिए क्या करना होगा, आपको प्रयास करना होगा, कोशिशें करनी होगी। तो क्वेश्चन 117 का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 118, तम शब्द का पर्याय है। जो तम शब्द आपको दिया गया उसका जो पर्याय है वो क्या है? Option first Yamini, option second रात, ऑप्शन थर्ड अंधकार, ऑप्शन फोर्थ निशा। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन थर्ड अंधकार आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 118 का ऑप्शन थर्ड अंधकार जो आपका सही उत्तर है, यानी तम का जो पर्याय है आपका अंधकार से है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 119, नहीं झुका करते जो दुनिया से पंक्ति में किसके सामने ना झुकने की बात की गई है? ऑप्शन फर्स्ट विषम परिस्थितियों और अन्याय के सामने, ऑप्शन सेकंड दुनिया के सभी देशों के सामने, ऑप्शन थर्ड अन्यायी राजाओं के सामने, ऑप्शन फोर्थ दुनिया के व्यक्तियों के सामने। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट है, विषम जो परिस्थिति है और उस यानी अन्याय के सामने, या जैसे कि आपकी जो परिस्थिति क्या होती है, यानी जो परिस्थिति आपकी होती है विषम परिस्थिति और अन्याय के सामने ना झुकने की इसमें बात कही गई है। तो पंक्ति जो थी, लाइनें थी, उसमें जो झुकने की बात कही गई कि, कि झुकना नहीं चाहिए, तो वो क्या विषम परिस्थिति अगर आपके सामने आती है और अन्याय के सामने आपको झुकने की बात कही गई है। तो क्वेश्चन 119 का ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 120, सीधी रीढ़ का आशय है। तो सीधी रीढ़ का क्या आशय होगा? ऑप्शन फर्स्ट आत्मनिर्भर होना, ऑप्शन सेकंड सीधी बात कहना, ऑप्शन थर्ड स्वाभिमानी और स्वावलंबी होना, ऑप्शन फोर्थ अभिमानी होना। तो राइट आंसर क्या आपका स्वाभिमानी और स्वावलंबी होना। क्वेश्चन नंबर 120 का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर होगा। नेक्स्ट ये आपका लास्ट क्वेश्चन था हिंदी का। अब हमारी जो सेकंड लैंग्वेज स्टार्ट होती है इंग्लिश, तो सेकंड जो लैंग्वेज आपकी है लैंग्वेज नंबर सेकंड आपकी इंग्लिश के क्वेश्चन अब हम करेंगे। तो अब आपका जो नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट हो रहा है ये आपका इंग्लिश है लैंग्वेज, यानी भाषा जो आपकी है दूसरी, दूसरी भाषा जो कि आपकी इंग्लिश है, अंग्रेजी आपकी है। चलिए इसमें आपको डायरेक्शन आपको दिया गया, निर्देश आपका है क्वेश्चन नंबर 121 से लेके 129 तक। Read the given passage and answer the question that follow by selecting the most appropriate option. तो आपको ऑप्शन यानी पैसेज से ही आपको ऑप्शन जो पैसेज आपको दिया गया है इसी से आपके क्वेश्चन बनेंगे और उसका सटीक आपको उत्तर चुनना है। तो क्वेश्चन आपका 121 से लेके 129 तक क्वेश्चन आपको पैसेज से मिलने वाले हैं। अब आपका पैसेज आपका है get well soon Santa say handing Partha yellow balloon. She was his third visitor. That's because she was his class teacher's daughter and her mother made her visit him. The other two, Rahul and Syed, were not really his friend, although they often ganged up with him against other kids to take away their lunch pocket money. Partha knew he wouldn't have long to live. He could feel it deep inside, shaking his auntie crying after talking with the doctor confirmed it. His time had come. He didn't tell his visitor though they would either pity him or be happy to get rid of him. Once Santa left, he ripped a page from his notebook and wrote, Dear God, I know I messed up and nobody likes me. Please give me a second chance. I can show what good friend I can be. He drew a map showing the way from the school to the hospital. Walked, आगे अब आपका दिया गया है वॉक्ड से आगे आपका walked shakily to the window and let the balloon fly away, carrying his message towards God. The balloon was heading straight to a telephone pole, but a gentle breeze blew it away just in time. It crossed the park and disappeared out of view. The next day, a boy he had never met uh, before came to visit him. I find balloon. He say you are lonely. He just nodded to started to talk. I lonely too. My family came from Afghanistan and I know speak English good. He smiled. I brought gift to you. He handed him a small bag of fruits. I pray for friend and God give me friend. Normally he would have made fun of his broken English and his long baggy brown kurta. He smiled and offered him the first orange. आगे अब आपके क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर 121 क्वेश्चन आपका है one student the reader understand did not really want to meet Partha that is option first Santa, option second Syed, option third Rahul, option fourth the Afghan boy. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट संता इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 121 का option first Santa right answer है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122 क्वेश्चन दिया गया आपका Parth felt lonely because visited him when he was at the hospital. Option first आपका दिया गया his class teacher, option second <coughs> option first आपका his class teacher, option second only Syed and Rahul from his class, option third he had no friends at school so no one, option fourth Santa. तो राइट आंसर है आपका option number third he had no friends at school so no one. Question 122 का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 123, a synonym for the word startled in the passage is option first surprised, option second stunned, option third avoided, option fourth composed. तो राइट आंसर क्या आपका option number second stunned. Question 123 का ऑप्शन सेकंड स्टन्ड आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका question number 124, an antonym for the word shakily in the passage is option first unsure, option second unsteadily, option third firmly, option fourth rickety. तो राइट आंसर होगा आपका option number third firmly. Question 121 का ऑप्शन थर्ड फर्मली आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 125, Partha's feeling of loneliness soon turned to option first irritation, option second sympathy, option third self pity, option fourth anger. तो राइट आंसर है आपका option number third self pity. Question 125 का ऑप्शन थर्ड सेल्फ पिटी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 126 क्वेश्चन आपका दिया गया, Parth would not go back to school to meet his schoolmates and teacher because option first his parents wanted to change his school, option second he did not have long to live. Next अब आपका ऑप्शन है option number third he hated his school as he had no friends, option D his doctors did not let him. तो राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर 126 का ऑप्शन नंबर सेकंड राइट है आपका, he did not have long to live. Question 126 का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 128, क्वेश्चन नंबर 127 आपका है the message in the passages. तो पैसेज जो आपको दिया गया तो उससे आपको क्या मैसेज मिलता है? Option first loneliness is inevitable, option second about faith in God, option third all action have consequences, option fourth friendship is rare. तो राइट आंसर क्या आपका option number third all action have consequences. Question 127 का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका question number 128, the change in Parth's attitude is evident when he option first accepted the fruits from a stranger although he disliked orange, option second refrained from poking fun at the Afghan boy and shared the fruit, option third was unmoved even when his aunt was crying, option fourth sent a letter to God written on a balloon. तो राइट आंसर है आपका option number second refrained from poking fun at the Afghan boy and share the fruit. Question 128 का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 129, A phrase that can replace the words ganged up in. तो जो पैरा आपको दिया गया है, पैराज में क्या था आपका, पैरा में था आपका that can replace the words gang up in. Option first आपका है ज्वाइंट इन। ऑप्शन फर्स्ट क्या आपका join in. Option second formed a group. Option third supported together. Option fourth become friends. तो राइट आंसर क्या आपका join in. Question one to nine का ऑप्शन फर्स्ट ज्वाइंट इन आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन वन टू नाइन का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर 130, 130 क्वेश्चन अब आपका है। चलिए ये आपका दिया गया डायरेक्शन है आपका क्वेश्चन नंबर 130 से 144। Answer the following question by selecting the most appropriate option. Appropriate option question है आपका 130, while evaluating student responses for a reading comprehension marks may be deducted for dash error. Option first grammatical, option second syntactical, option third content, option fourth spelling. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर थर्ड कंटेंट आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन जो आपको दिया गया 130, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 131, A text that requires student to scan in order to understand and analyze the writer's message and purpose could be. Option first, an encyclopedic extract. Option second, a newspaper headline. Option third, a set of instruction to assemble a device. Option fourth, a poem. तो राइट आंसर क्या आपका? Option number fourth, a poem. Question 131 का ऑप्शन फोर्थ ए पोएम जो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 132, while drafting a note, while drafting a notice student may be instructed to use language. Option first direct, option second intrigue, option third descriptive, option fourth elaborate. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन फर्स्ट डायरेक्ट आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 132 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका 133, for evaluating a poster design as a part of competition which of Which of the following criteria would be the most appropriate for the judges? Option first, relevant content, style and word limit. Option second, use of question, style and visual appeal. Option third, creativity, relevant content and visual appeal. Option fourth, creativity, fonts and visual appeal. तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन नंबर थर्ड राइट है, creativity, relevant content and visual appeal. Question 133 का ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 134, learners lack confidence to speak in the target language in class where the main language of conversation is the local vernacular. This challenge can be met by option first, allowing students to speak about whatever they can irrespective of the grammatical error, enhance their vocabulary and gradually make correction. Next अब आपका ऑप्शन है option number second, allowing student to watch English films as motivation, practice a drill consisting of useful sentence and vocabulary with regular correction of grammatical error. Option third आपका दिया गया insisting on student using only the target language irrespective of the grammatical error, enhance their vocabulary with regular feedback on their performance. Next option आपका बचता है option number fourth, instruction them to speak slowly and self-correct grammatical errors, enhance their vocabulary with a list of useful words. तो राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर 134 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है allowing student to speak about whatever they can irrespective of the grammatical error, enhance their vocabulary and gradually make correction. Question 134 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 135 क्वेश्चन दिया गया आपका in order to drive home the point that listening skill matter student should be option first, expose to popular English films and reviewing them. Option second, taken to the language lab once a week for practice and feedback. Option third, allowed to listen to CDs of poetry read aloud by well-known voice artist. Option fourth, reminded that listening skill practice relate to real life. तो राइट आंसर होगा आपका option number first, expose to popular English films and reviewing them. Question 135 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 136। क्वेश्चन दिया गया आपका learning a new language after puberty leads to Dash of a foreign language. Option first, difficulty in acquisition. Option second, normal acquisition. Option third, greater mastery. Option fourth, loss of mastery. तो राइट आंसर क्या आपका? Option number first, difficulty in acquisition. Question 136 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर होगा, यानी एक्विजिशन में डिफिकल्टी। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 137, an activity that requires a class to design and present a PowerPoint on the importance of water conservation in a target language is a dash activity. Option first है आपका multidisciplinary, option second science project, option third group, option fourth language practice. तो राइट आंसर होगा आपका option first multidisciplinary. Question 137 का ऑप्शन फर्स्ट मल्टीडिसिप्लिनरी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 138, to enable student to distinguish between academic and spoken forms of a target language in a bilingual class, they should be encouraged to. Option first, speak in the target because. Option second, read more books written in the target language. Option third, write more in the target language. Option fourth, watch more related bilingual films. तो राइट आंसर होगा आपका option number second, read more books written in the target language. Question 138 का ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन जो सेकंड आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 139 का, providing learning support to pupils who lag far behind their counterparts in school performance includes. Option first, giving more activities for language practice. Option second, providing extra notes and coaching. Option third, allowing them to complete assignment without a time limit. Option fourth, initially adapting school curriculum and teaching strategy. तो राइट आंसर है आपका option number fourth, initially adapting school curriculum and teaching strategy. Question 139 का ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 140, enriching the curriculum for learners who are gifted and talented. Option first आपका दिया गया है, ऑप्शन फर्स्ट आपका है given them leadership roles in class activities. Option second, increase complexity of curriculum for them to experience a wider variety of language and opportunities for creativity. Option third, promote them to a higher class so that they are exposed to a more difficult syllabus. Option fourth, introduce a foreign language. तो राइट आंसर क्या आपका option number second, increase complexity of curriculum for them to experience a wider variety of language and opportunities for creativity. Question 140 का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number 141, Identify the false assumption language course book prescribed for student should provide. Option first, detailed lesson plans for teacher. Option second, suggested sequence of teaching procedures. Option third, balanced presentation of information. Option fourth, organized units of learning experiences. तो राइट आंसर है आपका option number first, detailed lesson plans for teacher. Next अब आपका क्वेश्चन है 142, students who do not have the opportunity to use the target language outside the classroom demonstrate much lower levels of language competency. This can be overcome by option first, conducting test periodically to motivate them to learn. Next option है आपका option number second, giving them a set of commonly used sentence and vocabulary which they are expected to use. Option third, setting separate tasks which are easier with more time to complete them. Option fourth, engaging them in specific language focused tasks which are indirectly monitored by their group leaders. तो राइट आंसर आपका option number fourth, engaging them in specific language focused task which are indirectly monitored by their group leaders. तो क्वेश्चन नंबर 142 का ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन जो फोर्थ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका question number 143, A foreign non-mother tongue language teacher often faces the problem of a class full of reluctant, unmotivated learners. This can be helped by option first, using methods and strategy to motivate and make learning more challenging in the class. Option second, taking the help of an academic counselor who will address the class. Option third, identifying the student who are unmotivated and taking a special class for them. Next option आपका option number fourth, encouraging learners to take their own time to complete assignment. तो राइट आंसर क्या आपका option number first, using method and strategy to motivate and make learning more challenging in the class. तो क्वेश्चन जो आपका था 143, इसका राइट आंसर आपका option number first. Next question अब आपका question number 144, language learners learn to do by doing which activity support this observation. Option first, opportunity to practice as it helps with habit formation. Next option आपका option number second, encourage the use of their mother tongue to promote better understanding of the meaning of a prescribed text. Option third, go from concrete to abstract text. Option fourth, the teacher models the writing and speaking style which learners copy. तो राइट आंसर क्या आपका क्वेश्चन नंबर 144 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर आपका opportunities क्वेश्चन फर्स्ट जो आपका ऑप्शन फर्स्ट आपका दिया गया opportunity to practice as it helps with habit formation. तो क्वेश्चन 144 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, चलिए अब आपका फिर से आपका जो सेकंड पैसेज आपका स्टार्ट होता है। सेकंड पैसेज से आपको यानी क्वेश्चन डायरेक्शन आपको देंगे question number 145 to 150, read the given passage and answer the question that follow by selecting the most appropriate option. तो 145 से लेके 150 तक जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ये सेकंड पैसेज जो आपका स्टार्ट होगा, सेकंड पैसेज से आपको क्वेश्चन मिलेंगे। ऑप्शन ये आपको दिया गया है पैसेज, अब आपका स्टार्ट होता है। Our consumption of palm oil is rocketing. Commitment from various governments to increase the amount of biofuels being sold are pushing this rise in demand because they are seen as an attractive quick fix to reduce greenhouse gas emission. India wanted 20% of its diesel to be biodiesel by 2012. The irony is that these attempts to reduce the impact of climate change cloud Climate change could actually make things worse, clearing forest and draining and burning peatlands to grow palm oil, which releases more carbon emission than burning fossil fuels. But this phenomenal growth of the palm oil industry spells disaster for local communities, biodiversity and climate change as palm plantation in encroach further and further into forested areas where the emission of greenhouse gases is largely due to deforestation. Example, much of the current and predicted oil palm expansion is taking place on forested peatlands. Peat locks up huge amount of carbon, so clearing peatland by draining and burning releases huge greenhouse gases. The Round Table on Sustainable Palm Oil RSPO has established clear ethical and ecological standard for producing palm oil, but since then forest destruction has continued unabated. Next अब आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं पैसेज से। अगर आपने पैसेज ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे उनका आंसर आप अच्छे से दे पाओगे। चलिए आप पैसेज से आपके क्वेश्चन बन रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 145 आपका है, the passage is about the impact of dash on the environment. Option first destruction of peatland, option second palm oil industry, option third drilling for diesel fuel, option fourth loss of communities. तो राइट आंसर क्या आपका? Palm oil industry. Question 145 का ऑप्शन सेकंड यह क्वेश्चन आपका दिया था। जो पैसेज आपका है, जो पैसेज आपका है यानी इम्पैक्ट किस पर डाला, यानी जो वातावरण पर इम्पैक्ट डाला है वो कौन डाला है, वो आपका डाला है पाम ऑयल इंडस्ट्री। तो क्वेश्चन 145 का ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 146।
Peatlands are natural. तो पीटलैंड्स क्या आपका प्राकृतिक है, नेचुरल है। Option first means to suppress carbon emission, option second causes of environmental destruction, option third sources of biofuels when burn, option fourth sources of diesel. तो राइट आंसर क्या आपका? Option number first means to suppress carbon emission. Question 146 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका question number 147, the phrase in the passage which means speedy remedy is. Option first fan, option first आपका दिया गया है phenomenal growth, option second quick fix, option third current and predicted, option fourth draining and burning. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर सेकंड, क्वेश्चन 147 का ऑप्शन सेकंड क्विक फिक्स आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 148, क्वेश्चन दिया गया आपका the synonym of the word irony is. Option first respect, option second reality, option third praise, option, option fourth आपका है पैराडॉक्स। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? पैराडॉक्स। ऑप्शन फोर्थ जो आपका दिया गया है ये आपका राइट आंसर है पैराडॉक्स। तो जो सिनोनियम आपका यानी आयरनी का जो सिनोनियम आपका होगा वो क्या है आपका? पैराडॉक्स आपका है। तो ऑप्शन फोर्थ आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 149, क्वेश्चन दिया गया आपका the R S P O was convent to. Option first control destructive practices in palm oil production, option second control the burning of peatland, option third rehabilitate local communities, option fourth force the closure of palm oil industries. तो राइट आंसर है आपका option number first control destructive practices in palm oil production. Question 149 का ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। ऑप्शन फर्स्ट क्या होगा आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन जो आपका दिया गया 149। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आपका बचता है क्वेश्चन नंबर 150। क्वेश्चन अब आपका है the passage suggest that R S P O effort to carry out its responsibility has been. Option first mostly successful, option second mostly a failure, option third no information in the passage, option fourth partly successful. तो राइट आंसर क्या आपका? Option second mostly a failure. Question 150 का ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है मोस्टली ए फेलियर। तो 150 क्वेश्चन का ऑप्शन सेकंड क्या आपका राइट आंसर होगा। ये लास्ट क्वेश्चन आपका है। चलिए अब जो आपको आगे दिए गए हैं ये आपका क्वेश्चन थे आपके, यानी 150 के 150 क्वेश्चन आपने कर लिए। तो आज जो पेपर हमने किया है फरवरी का 2014 का आपने पेपर किया है। तो अगर आपको ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए तो परचेस आप कर लीजिए। ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए परचेस करने हैं आपको, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके जहाँ पर आपको पेपर फर्स्ट आपको मिल जाएगा, पेपर टू मिल जाएगा और ईवीएस के जो नोट्स है वो भी आपको मिल जाएंगे। कीमत है एक सौ अट्ठारह रुपये।
पे। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए, जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं सबसे पहले वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। Thank you.